नमस्कार दोस्तों, स्वागत है अपनी YouTube channel top trending GK में। दोस्तों इस वीडियो में देखने वाले हैं Railway NTPC एग्जाम 2020-21 के ऑल 125 पारी में जो कंप्यूटर से संबंधित टोटल 250 क्वेश्चंस पूछे गए थे, सारे सवाल इंपॉर्टेंट और एक्स्ट्रा फैक्ट साइज जानने वाले हैं, जो कि आने वाले किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद है, क्योंकि काफ़ी इंपॉर्टेंट सवाल यहाँ पर पूछे गए हैं। इससे पहले अपन ने एक सीरीज स्टार्ट की थी कंप्यूटर के 250 क्वेश्चंस के, जिसमें पार्ट वन और पार्ट टू में टोटल 200 क्वेश्चंस कवर हुए थे। अब यहाँ पर ये पूरा कंबाइंड वीडियो है, 250 क्वेश्चंस एक ही वीडियो में आपके कवर हो जाएंगे। यदि आपने पार्ट थर्ड नहीं देखा है जो सीरीज़ का, तो इसमें इंक्लूड कर दिए गए हैं। मैं कमेंट बॉक्स में भी वो आपको टाइम स्टैम्प पिन कर दूंगा, वहाँ से देख सकते हो, या फिर जिन्होंने पहली बार देख रहे हो पूरा वीडियो 250 क्वेश्चंस के यहाँ पर एक साथ आप देख सकते हो। तो इस एफर्ट के लिए लाइक ज़रूर कर देना। इसकी pdf फाइल के लिए आपको टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना होगा, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, जहाँ पर पूरे 250 क्वेश्चंस की आपको pdf फाइल मिल जाएगी। तो चलिए यहाँ पर कंटिन्यू करते हैं। ये सभी इंपॉर्टेंट सवाल कवर करें उससे पहले मैं आपको बता दूं, आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी करते हो, एसएससी की हो गया, बैंकिंग, रेलवे, डिफेंस या फिर किसी भी other state level government exams की, सारे एग्जाम्स के मॉक टेस्ट आप एक ही पास के अंतर्गत दे सकते हो। जैसे कि आप रेलवे की कर रहे हो, साथ ही साथ एसएससी कर रहे हो, तो इन सभी एग्जाम्स के मॉक टेस्ट आपको एक ही पास में अनलिमिटेड मॉक टेस्ट मिल रहे हैं। इसमें भी यदि आप TTGK कूपन कोड अप्लाई करते हो तो एक्स्ट्रा चालीस रुपये का और डिस्काउंट मिल जाएगा। तो प्रैक्टिस के लिए टेस्ट बुक यहाँ पर बेहतरीन आपके लिए प्लेटफॉर्म रहेगा, जिसमें तीन सौ तीस एग्जाम्स के मॉक टेस्ट यहाँ पर एक ही पास में अवेलेबल है। सेम एग्जाम में जो डैशबोर्ड इंटरफेस देखने को मिलता है उसी प्रकार से यहाँ पर आप प्रैक्टिस कर सकते हो। और इसमें आपके सारे एग्जाम यानी यहाँ पर एनटीपीसी के हैं, बैंकिंग के हैं, इसके अतिरिक्त जो भी स्टेट लेवल गवर्नमेंट एग्जाम्स हैं। तो ज़्यादा जानकारी के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, क्लिक करके ये टेस्ट सीरीज आप ज्वाइन कर सकते हो। तो चलिए कंटिन्यू कर लेते हैं जो कंप्यूटर से सवाल पूछे गए हैं। देखिएगा पहला सवाल, किस कंप्यूटर पीढ़ी में वैक्यूम ट्यूब का प्रयोग किया गया था? वैक्यूम ट्यूब का जो प्रयोग किया गया था, जो कंप्यूटर की प्रथम जनरेशन है, प्रथम पीढ़ी है, फर्स्ट जनरेशन, जिसका काल माना जाता है उन्नीस सौ छियालीस से लेकर उन्नीस सौ उनसठ तक है। ये प्रथम पीढ़ी के कंप्यूटर का जनरेशन है उन्नीस सौ छियालीस से उन्नीस सौ उनसठ तक। उसमें जो प्रयोग किया गया था वो वैक्यूम ट्यूब का प्रयोग किया गया था। अब बात करूं द्वितीय जो पीढ़ी है, सेकेंड जनरेशन में किसका प्रयोग हुआ था, तो सेकेंड जनरेशन में जो उन्नीस सौ उनसठ से उन्नीस सौ पैंसठ तक है ट्रांजिस्टर का प्रयोग किया गया था। उन्नीस सौ पैंसठ से उन्नीस सौ इकहत्तर तक ये तीसरी पीढ़ी है, थर्ड जनरेशन में आईसी यानी इंटीग्रेटेड सर्किट का प्रयोग किया गया था। चौथी पीढ़ी में माइक्रो प्रोसेसर का उन्नीस सौ इकहत्तर से उन्नीस सौ अस्सी तक, उन्नीस सौ अस्सी से अब तक जो पांचवी पीढ़ी चल रही है इसमें एआई आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का प्रयोग किया जा रहा है। तो ये सभी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं, किसी भी एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, बार बार रिपीट भी होते हैं। प्रथम पीढ़ी में किसका प्रयोग, वैक्यूम ट्यूब का, द्वितीय पीढ़ी में ट्रांजिस्टर का, तृतीय में इंटीग्रेट सर्किट आईसी का, चौथी में माइक्रो प्रोसेसर का। अगला सवाल देखिएगा, उबंटू क्या है? तो उबंटू एक ऑपरेटिंग सिस्टम है, क्लाउड कंप्यूटिंग के लिए ये ऑपरेटिंग सिस्टम हो जाएगा। उबंटू एक ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम आपको पूछ लें एग्जाम में इस प्रकार आता है कि निम्न में से कौन सा ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम है, तो उबंटू होगा, वो आप करेक्ट कर सकते हैं। इसे पहली बार 20 अक्टूबर 2004 को रिलीज किया गया था। इसे डेबियन लिनक्स के कोड पर बेस बनाया गया था। उबंटू है ये आपका हो जाएगा ऑपरेटिंग सिस्टम। कंप्यूटर का मस्तिष्क है वो किसे कहा जाता है? तो ब्रेन ऑफ कंप्यूटर है ये सीपीयू को कहा जाता है। सीपीयू को कंप्यूटर का मस्तिष्क बोला जाता है। सीपीयू की फुल फॉर्म क्या है? Central processing unit. Next देखिएगा, यूआरएल की फुल फॉर्म क्या है? तो यूआरएल की फुल फॉर्म है यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर। क्या हो जाएगा? बहुत बार कंफ्यूज के लिए यहाँ पर ऑप्शन में यूनिवर्सल दिया जाता है, तो यूनिवर्सल न होकर यूनिफॉर्म है, यू का मतलब, तो यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर यूआरएल की फुल फॉर्म हो जाएगी। एनआईयू की फुल फॉर्म क्या है? तो इसकी है नेटवर्क इंटरफेस यूनिट है एनआईयू की फुल फॉर्म। कौन सी ऑक्सिलरी मेमोरी नहीं है? ऑक्सिलरी मेमोरी में आपको पूछा कौन सी नहीं है, तो रैम एंड रोम है, ये ऑक्सिलरी मेमोरी नहीं है। तो ऑक्सिलरी मेमोरी है वो कौन सी, जो सेकेंडरी स्टोरेज है उससे ही ऑक्सिलरी मेमोरी बोला जाता है, जो नॉन वोलेटाइल मेमोरी भी कह सकते हो। तो नॉन वोलेटाइल मेमोरी या फिर जो ऑक्सिलरी सेकेंडरी स्टोरेज में कौन सी आती है, तो आपके हार्ड डिस्क है, फ्लॉपी डिस्क है, मैग्नेटिक टेप है, मैग्नेटिक डिस्क है, ये सभी है सेकेंडरी स्टोरेज है। और ऑक्सिलरी मेमोरी रैम रोम न होकर ये सभी हो जाएगी। अगला सवाल देखिएगा, एचटीटीपी की फुल फॉर्म क्या है? तो हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल। Bharat का प्रथम सुपर कंप्यूटर कौन सा है? ये सवाल एनटीपीसी में 2 से 3 शिफ्टों में रिपीट हुआ था। भारत का प्रथम सुपर कंप्यूटर है वो परम 8000 है, जो कि कब 1991 में डेवलप किया गया था। ये फर्स्ट इंडियन सुपर कंप्यूटर परम 8000 है। आपको विश्व का पूछ रहे हैं, विश्व का प्रथम सुपर कंप्यूटर वो है दोस्तों सीडीसी 6600। ये सीडीसी 6600 है, विश्व का प्रथम सुपर कंप्यूटर जिसे डिजाइन किया था सेमूर करे ने 1964 में। अगला सवाल देखिएगा, निम्न में से कौन सा वेब ब्राउजर नहीं है? क्रोम वेब ब्राउजर है, मोजिला भी है, ओपेरा भी है। गूगल आपको पता है एक सर्च इंजन है, न कि वेब ब्राउजर है, तो ये अलग हो जाएगा गूगल। पाइथन क्या है? तो पाइथन एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज हो जाएगी। क्या है? प्रोग्रामिंग लैंग्वेज पाइथन है। अन्य जो कंप्यूटर की लैंग्वेज में प्रमुख रूप से जावा स्क्रिप्ट है, सी, सी प्लस प्लस है, गो है, स्विफ्ट है, पीएचपी है, कोबोल है, ये सभी कंप्यूटर की लैंग्वेज है। इंटेल आई नाइन क्या है? इंटेल आई नाइन एक माइक्रो प्रोसेसर है, डेस्कटॉप का माइक्रो प्रोसेसर है इंटेल आई नाइन। तो I seven, I five, I nine ये सभी प्रोसेसर हो जाएंगे। आस्की की फुल फॉर्म आपको पूछा है तो आस्की का मतलब American standard code for information interchange हो जाएगा। आस्की बहुत बार एग्जाम पूछा जाता है, तो American standard code for information interchange.
एक किलो बाइट में कितने बाइट्स होते हैं? तो एक केबी में 1024 बाइट्स हो जाएंगे। अब देखिए अन्य मैं यूनिट की बात करूं कंप्यूटर स्टोरेज की, तो एक निबल में आगे सवाल भी पूछा जाएगा एक निबल में कितने बाइट होते हैं। तो बिट की बात करूं, बाइट और बिट दोनों अलग अलग यूनिट हैं। एक निबल में चार बिट्स होते हैं और बाइट में ये हाफ बाइट हो जाएगा, क्योंकि आपको पता होगा एक बाइट में आठ बिट्स होते हैं। तो यहाँ पर चार बिट्स है, इसका मतलब बाइट कितनी हाफ है, तो आधा बाइट है, या फिर एक निबल में फोर बिट्स हो जाएंगे। एक क्रम में कितने बिट्स होते हैं? तो क्रम भी एक यूनिट है स्टोरेज की, तो इसमें टू बिट्स हो जाएंगे एक क्रम में। एक बाइट में आठ बिट्स होते हैं। एक किलो बाइट में आपको पूछा है कितने बाइट्स होते हैं, तो एक हज़ार चौबीस बाइट्स होते हैं। इसी प्रकार एक जो एमबी है इसमें एक हज़ार चौबीस किलो बाइट है, एक गीगी गीगा बाइट में एक हज़ार चौबीस मेगा बाइट हो जाएगा। इंटरनेट के माध्यम से व्यापार का संचालन क्या कहलाता है? तो इंटरनेट के माध्यम से जो ट्रेड कर रहे हो, व्यापार कर रहे हो, वो ई कॉमर्स के अंतर्गत आ जाएगा, electronic commerce. Java programming language का आविष्कारक आपको पूछा है, तो जावा जो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है इनके जो इन्वेंटर है जेम्स आर्थर गोसलिंग। कौन? जेम्स आर्थर गोसलिंग है जावा के आविष्कारक। तो ये कनेडियन कंप्यूटर साइंटिस्ट हैं, जेम्स आर्थर गोसलिंग हैं। अन्य जो मैं प्रोग्रामिंग लैंग्वेज की बात करूं उनके आविष्कारक या संस्थापक कौन है, तो सी प्लस प्लस जो लैंग्वेज आगे से सवाल भी पूछा जाएगा, तो बाजार ने स्टोर स्ट्रूप हैं, ये सी प्लस प्लस के डेवलपर हैं, आविष्कारक हैं। जावा स्क्रिप्ट प्रोग्रामिंग लैंग्वेज, देखिए जावा अलग है, जावा स्क्रिप्ट अलग है। तो जावा के कौन है? आर्थर गोसलिंग है। और जावा स्क्रिप्ट प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है, इनके हैं ब्रेंडन एच हैं, इनके संस्थापक या आविष्कारक हैं। पास्कल भी एक कंप्यूटर प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है जिसको डेवलप किया है 1970 में निकोलस रिथ ने। नेक्स्ट देखिएगा, कंप्यूटर में डाटा ग्रहण किया जाता है तो किस फॉर्म में किया जाता है? बाइनरी में। कंप्यूटर में जो डाटा है वो बाइनरी में ग्रहण किया जाता है। बाइनरी नंबर सिस्टम में केवल दो अंक डिजिट होते हैं, जीरो और एक होता है, जिससे ये कंप्यूटर में डाटा ग्रहण किया जाता है। बाइनरी नंबर जो जीरो और एक है इसका प्रयोग है वो मशीनी भाषा में प्रोग्राम लिखने के लिए होता है। मशीनी भाषा बाइनरी कोड में लिखी जाती है। अगला सवाल, वायरलेस टेक्नोलॉजी जो ब्लूटूथ है इनके आविष्कारक कौन है? तो ब्लूटूथ का आविष्कार किया है जाप हार्टसन ने उन्नीस सौ चौरानवे में। आईएसपी का फुल फॉर्म क्या है? इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर हो जाएगा आईएसपी की फुल फॉर्म। अगला सवाल देखिएगा, एमएस एक्सेल में जो एमएस एक्सेल है इसमें स्प्रेडशीट में कितनी डिफॉल्ट शीट होती है? तो एमएस एक्सेल में जो डाटा एंट्री की जाती है तो ये इस प्रकार से जो स्प्रेडशीट रहती है इसमें डिफॉल्ट शीट कितनी होती है? तो जैसे कि ये पूरी एक शीट है जहां पर नीचे आपको मिलेगा sheet one, sheet two, sheet three, तो इस प्रकार टोटल तीन ही डिफॉल्ट शीट यहाँ पर होती है। उसके बाद आप ऐड कर सकते हो, लेकिन डिफॉल्ट आपको तीन मिलेगी। इनमें से कौन सा इनपुट डिवाइस नहीं है? तो ये ऑप्शन थे track ball, light pen, plotter. तो प्लोटर आपको पता है एज ए प्रिंटर होता है ये, तो प्लोटर एक आउटपुट डिवाइस है, तो ये आउटपुट हो जाएगा, प्रिंट करने के लिए काम आता है। बाकी जो आपको सवाल पूछा था इनपुट डिवाइस में ट्रैक बॉल, लाइट पेन है, इसके अतिरिक्त कीबोर्ड इनपुट है, माउस है, जॉयस्टिक है।
फिर यहाँ पर ट्रैक बॉल हो गई, लाइट पेन है, टच स्क्रीन है, डिजिटल कैमरा है, ये सभी इनपुट डिवाइस हो जाएंगे। अगला सवाल देखिएगा, बाकी आप देख सकते हो अन्य भी इनपुट डिवाइस OCR है, स्कैनर है, काफ़ी बार स्कैनर भी दिया जाता है ऑप्शन में, बार कोड रीडर है और I M O M R वगैरह ये इनपुट हो जाएंगे। कंप्यूटर का कौन सा कार्य नहीं होता है, तो IQ है, ये कंप्यूटर का IQ का कोई मतलब नहीं है, कंप्यूटर में IQ test नहीं किया जा सकता है। तो इंटेलिजेंस जो क्वोशेंट IQ है ये कंप्यूटर में नहीं होता है, AI होता है ज़रूर। अगला सवाल देखिएगा, निम्न में से एंटीवायरस कौन सा है? तो इनमें से जो एंटीवायरस है आप सिंपली ऑप्शन से कर सकते हो, ये नॉर्टन है, ये एक एंटीवायरस है, तो ये एंटी मालवेयर सॉफ्टवेयर हो जाएगा। अन्य जो प्रमुख एंटीवायरस के नाम की बात करूं तो ये सभी आप देख सकते हो, बिट डिफेंडर एंटीवायरस है, एविरा एंटीवायरस है, ऐप सिक्योर है, कैस्परस्की है, इसके अलावा ट्रेंड माइक्रो एंटीवायरस है, वेब रूट सिक्योर है, ये एंटीवायरस के कुछ उदाहरण हैं। दूरसंचार से संबंधित ADSL की फुल फॉर्म क्या है? ADSL का मतलब है एसिमेट्रिक डिजिटल सब्सक्राइबर लाइन है, ADSL की फुल फॉर्म। कौन सा कंप्यूटर का भाग नहीं है? इनमें से पेपर इजीली आप कह सकते हो, CPU, monitor, ALU, ये सभी कंप्यूटर से संबंधित पार्ट हैं। कंप्यूटर को रिमोट से कंट्रोल करना किस प्रोटोकॉल के तहत किया जाता है? तो कंप्यूटर को रिमोट से जो कंट्रोल किया जाता है वो रिमोट डेस्कटॉप प्रोटोकॉल के तहत किया जाता है। अगला सवाल देखिएगा, सवाल नंबर 26, कौन सा एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है? तो इनमें से ऑप्शन दे रखे थे Linux, Mac OS, graphics, Unix है। एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर में जो ग्राफिक्स सॉफ्टवेयर है वो एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है, बाकी जो लिनक्स है, Mac OS operating system, Unix है, ये सभी ऑपरेटिंग सिस्टम में न कि एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। कौन सी अस्थायी मेमोरी कंप्यूटर माइक्रो प्रोसेसर को हाई स्पीड डेटा एक्सेस प्रदान करती है जो कंप्यूटर माइक्रो प्रोसेसर कार्य करने के लिए आवश्यक होता है? तो ये केस मेमोरी आपको पता होना चाहिए, जो सबसे तेज है, फास्टेस्ट मेमोरी है वो है केस मेमोरी। तो ये एक अस्थायी मेमोरी होती है केस मेमोरी। आपको पूछ ले कौन सी अस्थायी, तो केस मेमोरी है जो कंप्यूटर का माइक्रो प्रोसेसर को हाई स्पीड डेटा एक्सेस प्रदान करती है और ये कंप्यूटर माइक्रो प्रोसेसर कार्य करने के लिए बहुत ज़्यादा आवश्यक है केस मेमोरी। कोबोल की फुल फॉर्म क्या है? बहुत से शिफ्ट में ये सवाल रिपीट हुआ है, 5 से 6 शिफ्ट में कोबोल की हो गई, फॉरट्रेन की हो गई, इनकी फुल फॉर्म से सवाल पूछा गया था। Common business oriented language, common business oriented language COBOL. अन्य जो कंप्यूटर की प्रोग्रामिंग भाषाएं हैं उनकी फुल फॉर्म आपको पता होना चाहिए, जैसे कि बेसिक भी एक लैंग्वेज है कंप्यूटर की, तो beginners all purpose symbolic instruction code हो जाएगा। फॉरट्रेन यानी फॉर्मूला ट्रांसलेशन है। एल्गो की फुल फॉर्म ये है एल्गोरिथमिक लैंग्वेज है। H T M L hyper text markup language है, बहुत बार आता है ये। एक्स एम एल है, ये एक्सटेंसिबल मार्कअप लैंग्वेज है। सी एस एस यानी कैस्केडिंग स्टाइल शीट हो जाएगी। बात करूं पी एच पी की तो हाइपर टेक्स्ट प्री प्रोसेसर ये हो जाएगी पीएचपी। एएसपी यानी एक्टिव सर्वर पेजेज है। पीईआरएल की प्रैक्टिकल एक्सट्रैक्शन रिपोर्टिंग लैंग्वेज है। इसी प्रकार ये सभी आप देख सकते हो, एजेएक्स है, जेएसपी है, जे टू डबल ई है। एसक्यूएल की आगे सवाल भी पूछा गया है, structured query language. Next one देखिएगा, एम एस एक्सेल में सेल को एडिट करने के लिए शॉर्टकट कुंजी क्या है? एम एस एक्सेल में जैसे कि ये आपके एक्सेल सीट है तो इसमें सेल क्या होगी, ये दो आपस में हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल आपस में टेबल मैच करती है तो ये एक सेल होती है। इसमें कोई भी डाटा एंटर करना है उसके लिए आपको सबसे पहले इस सेल को एक्टिव करना पड़ेगा। एक्टिव करने यानी एडिट करने के लिए आप क्या करेंगे, एफ टू ये की है जो एक शॉर्टकट फंक्शन की आप प्रेस करेंगे तो ये एक्टिव हो जाएगी, या फिर आप डबल क्लिक कर सकते हो इसको एडिट करने के लिए। नेक्स्ट वन देखिएगा, कंप्यूटर में संचार के लिए प्रोटोकॉल कौन सा है? कम्युनिकेशन के लिए ये कम्युनिकेशन प्रोटोकॉल होता है CP. Who invented the VGA cable? VGA का मतलब वीडियो ग्राफिक्स एरे। तो इस केबल का सबसे पहले जो आविष्कार किया था वो आईबीएम ने किया था। आईबीएम ने कब किया था? उन्नीस सौ सत्तासी में वीजीए केबल का आविष्कार किया था। ओसीआर की फुल फॉर्म आपको पूछा है तो ऑप्टिकल कैरेक्टर रिकॉग्निशन हो जाएगा। इसी प्रकार अन्य इंपॉर्टेंट में ओएमआर है, एमआईसीआर है। तो ओएमआर यानी ऑप्टिकल मार्क रिकॉग्निशन और एमआईसीआर का मतलब है magnetic ink character recognition. Next देखिएगा, कंप्यूटर में डाटा ट्रांसफर किसके द्वारा किया जाता है? तो यूएसबी के द्वारा। यूएसबी की फुल फॉर्म बहुत बार पूछी जाती है, यूनिवर्सल सीरियल बस है। यूएसबी के द्वारा ये डाटा ट्रांसफर होता है। इंपॉर्टेंट आपके लिए इसकी फुल फॉर्म। अगला सवाल देखिएगा, एक एरे का आपको दे रखा था, इसका परिभाषा दे रखी थी, पूछा ये जैसे linear data structure which is a collection of data item having similar data type stored in contiguous memory location है, तो इसे क्या कहा जाता है? जो लीनियर डाटा का स्ट्रक्चर है तो इसे एरे बोला जाता है। डब्ल्यू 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 के अंतर्गत प्रथम डोमेन कौन सा था? तो डब्ल्यू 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 के अंतर्गत जो शामिल प्रथम डोमेन नेम है एज ए वेबसाइट वो है info dot C E R N dot C H A. ये प्रथम डोमेन था डब्ल्यू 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 का और इसको पब्लिश किया गया था 6 अगस्त उन्नीस सौ इक्यानवे को टिम बर्नर्स ली के द्वारा। और जो वर्ल्ड वाइड वेब, बहुत बार इसकी फुल फॉर्म पूछी जाती है ट्रिपल डब्ल्यू की, तो वर्ल्ड वाइड वेब इसकी फुल फॉर्म है और इसका आविष्कार टिम बर्नर्स ली के द्वारा उन्नीस सौ नवासी में किया गया था। फर्स्ट डोमेन जो नाम रजिस्टर हुआ है वो है सिम्बोलिक्स डॉट कॉम, ये प्रथम डोमेन जो रजिस्टर हुई थी और डब्ल्यू डब्ल्यू के अंतर्गत प्रथम डोमेन ये हो जाएगी। अगला सवाल, Bill Gates Microsoft window operating system का नाम क्या रखना चाहते थे? तो पहले शुरुआत में जो बिल गेट्स हैं, अभी जो नाम है माइक्रोसॉफ्ट विंडो ऑपरेटिंग सिस्टम, इसका नाम रखना चाहते थे इंटरफेस मैनेजर। तो माइक्रोसॉफ्ट है, इसका जो आविष्कार किया था या फिर स्थापना की थी वो बिल गेट्स और पॉल एलन के द्वारा माइक्रोसॉफ्ट की स्थापना की गई थी उन्नीस सौ पचहत्तर में, चार अप्रैल उन्नीस सौ पचहत्तर को। तो जो बिल गेट्स है वो माइक्रोसॉफ्ट विंडो ऑपरेटिंग सिस्टम का नाम इंटरफेस मैनेजर रखना चाहते थे। ई कॉमर्स वेबसाइट कौन सी नहीं है? तो ये सोशल वेबसाइट है, ट्विटर हो जाएगी, न कि ई कॉमर्स वेबसाइट है। और बाकी फ्लिपकार्ट, अमेजन, स्नैपडील ये सभी ई कॉमर्स है। Extraction of data from hard disk से डाटा को एक्सट्रैक्ट करना, इसे रिपिंग बोला जाता है या फिर डिजिटल एक्सट्रैक्शन भी बोल सकते हो। तो रिपिंग यानी ये एक प्रोसेस होता है जिसमें कॉपी ऑडियो है या फिर वीडियो कंटेंट है, ये आप कॉपी कर सकते हो, एक्सट्रैक्ट कर सकते हो।
अगला सवाल देखिएगा, फुल फॉर्म ऑफ फोरट्रेन का पूर्ण रूप पूछा है तो फॉर्मूला ट्रांसलेशन फोरट्रेन की फुल फॉर्म हो जाएगी। अन्य जो इंपॉर्टेंट मैंने बताया आपको, कोबोल की कॉमन बिजनेस ओरिएंटेड लैंग्वेज है, बेसिक की है, एल्गो के, तो ये सभी आपको पता होना चाहिए। एप्पल कंप्यूटर कंपनी के सह संस्थापक कौन है? तो एप्पल कंप्यूटर कंपनी है, एप्पल के जो संस्थापक है स्टीव जॉब्स हैं। इसके अलावा स्टीव वोजनिक और रोनाल्ड वायरने हैं। इसकी स्थापना उन्नीस सौ छिहत्तर में हुई थी। अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। पूछा गया है दो हज़ार पाँच में किस कंप्यूटर कंपनी ने अपना पर्सनल कंप्यूटर बनाना बंद कर दिया था? तो दो हज़ार पाँच में आईबीएम ने अपना पर्सनल कंप्यूटर बनाना बंद कर दिया था। तो ये आईबीएम है जिन्होंने दो हज़ार पाँच में अपना जो पीसी था उसका सारा बिजनेस जो डिवीजन है वो लेनोवो ग्रुप को बेच दिया था। तो दो हज़ार पाँच में ये बेचा था आईबीएम ने लेनोवो को। अगला सवाल देखिएगा, आईबीएम की देखिए फुल फॉर्म यदि एग्जाम में पूछ ले तो इंटरनेशनल बिजनेस मशीन इसकी फुल फॉर्म हो जाएगी, इंटरनेशनल बिजनेस मशीन है। इसका जो फाउंडर है, संस्थापक है, वो चार्ल्स रेनलेट फ्लिंट है। अगला सवाल देखिएगा, डब्ल्यू थ्री सी यानी तीन डब्ल्यू, डब्ल्यू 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 और सी की फुल फॉर्म क्या है? डब्ल्यू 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 बता चुका हूँ, वर्ल्ड वाइड वेब है, और सी का मतलब है कॉन्सोर्टियम है। तो world wide web consortium W three C की फुल फॉर्म हो जाएगी। ऑपरेटिंग सिस्टम क्या होता है ये पूछा था, तो ऑपरेटिंग सिस्टम जो यूजर्स हैं, आप जैसे यूजर्स हो, उपयोक्ता हो तथा कंप्यूटर सिस्टम के बीच में मध्यस्थ का कार्य करता है ओएस, जो हमारे निर्देश को कंप्यूटर में प्रोसेस करता है। एंड ऑपरेटिंग सिस्टम के द्वारा अन्य सॉफ्टवेयर प्रोग्राम है, हार्डवेयर है, इनके मध्य भी मध्यस्थता की जाती है या फिर संचालन किया जाता है हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर के मध्य। एमएस एक्सेल में बिना कॉपी किए करंट सेल से डेटा को राइट सेल में पेस्ट करने के लिए क्या करते हैं? तो दोस्तों एमएस एक्सेल में बिना कॉपी किए जो करंट सेल एक्टिव सेल से डाटा को आपको राइट सेल में पेस्ट करना है, कॉपी भी नहीं करना, डायरेक्टली यूज जहां पर ये जो डाटा है उसको सेम डाटा को राइट वाली सेम सेल में पेस्ट करना है, तो आप सिंपली कंट्रोल प्लस are करेंगे, कंट्रोल प्लस are करेंगे तो ये इस सेल में डाटा पेस्ट हो जाएगा, राइट वाली सेल में जो इसके राइट में रहेगी उसी सेल में ये पेस्ट हो जाएगा। तो एमएस एक्सेल में बिना कॉपी किए करंट सेल से डेटा को राइट सेल में पेस्ट करने के लिए कंट्रोल प्लस are इसकी शॉर्टकट की हो जाएगी। अब देखिए एक कंट्रोल प्लस डी का ऑप्शन है, इसका मतलब जो paste without copy up to down, जैसे कि जो करंट सेल से डाटा है वो निचली सेल में आप पेस्ट करना चाहते हो तो डाउन करेंगे, कंट्रोल प्लस डी यहाँ पर शॉर्टकट की हो जाएगी। डब्ल्यू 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 डॉट कॉम का यहाँ पर डॉट कॉम का क्या मतलब है? देखिए कोई भी वेबसाइट के लास्ट में डॉट कॉम होता है तो इस डॉट कॉम का मतलब है डॉट कमर्शियल, क्या है? कमर्शियल है, कॉम का मतलब है। इसी प्रकार अन्य डोमेन भी होते हैं, जैसे कि डॉट ओ आर जी का मतलब ऑर्गेनाइजेशन है, डॉट इन यानी इंडिया है, तो वेबसाइट के पीछे जो डोमेन डॉट नेट का मतलब नेटवर्क है, एडू यानी एडुकेशन हो जाएगा, डॉट गॉव यानी गवर्नमेंट है। अगला सवाल देखिएगा, W W W is supported by है, तो ये एच टी टी पी के द्वारा सपोर्ट की जाती है, hyper text transfer protocol. Next one देखिएगा, सी डबल प्लस यानी सी प्लस प्लस भाषा किस वर्ष में विकसित हुई थी?
तो सी और जो सी प्लस प्लस भाषा दोनों अलग हैं। बात करूं सी प्लस प्लस की तो मैं बता चुका हूं बाजार ने स्टोर स्ट्रूप इनके डेवलपर हैं, इनके भाषा के आविष्कारक हैं। उन्नीस सौ पिचासी में आपको पूछा किस वर्ष विकसित हुई थी, 1985 में। अब अन्य जो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है जैसे कि जावा है, जावा के जो डेवलपर है वो जेम्स गोसलिंग है और इनकी जो डेवलप हुआ है ये जावा उन्नीस सौ पंचानवे में, जावा स्क्रिप्ट है उन्नीस सौ पंचानवे में, ये भी ब्रेंडन एच इनके डेवलपर हैं। कोबोल है ये उन्नीस सौ उनसठ में विकसित हुई है। अगला सवाल देखिएगा, यहाँ पर पूछा गया है कंप्यूटर में स्टोर किए गए डेटा फाइल के प्रबंधन हेतु किसका योगदान रहता है। जो कंप्यूटर में डाटा स्टोर रहता है, जो डाटा फाइल है उसके मैनेजमेंट के लिए यहाँ पर डाटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम का प्रयोग किया जाता है, तो ये डी बी एम एस का कार्य हो जाएगा। डी बी एम एस उपयोगकर्ताओं को और प्रोग्रामर का जो डाटा है उसको डाटा बनाने में, पुनः प्राप्त करने में, इस डाटा को अपडेट करने के लिए या फिर प्रबंधित करने का एक व्यवस्थित तरीका प्रदान करता है। पर्सनल कंप्यूटर में काम करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा एक अनिवार्य हिस्सा नहीं है? तो अनिवार्य हिस्सा है यूएसबी का कुछ योगदान नहीं रहता है। यदि आप डाटा ट्रांसफर करना चाहते हो एक डिवाइस से दूसरे डिवाइस में तब यूएसबी आप यूज ले सकते हो, बाकी ये अनिवार्य पार्ट नहीं है। रैम है, रोम है, सीपीयू है, ये आपके नेसेसरी है, तो यूएसबी अनिवार्य नहीं है। कौन सा वेब ब्राउजर नहीं है? इनमें से वेब ब्राउजर विकीपीडिया जो एक वेबसाइट है, न कि वेब ब्राउजर है। ओपेरा, फायरफॉक्स, क्रोम ये वेब ब्राउजर है। नेक्स्ट वन देखिए, यहाँ पर पूछा गया है कंप्यूटर में केस मेमोरी कहाँ स्थित होती है? तो ये सीपीयू में होती है। केस मेमोरी का उपयोग मुख्य मेमोरी से डाटा तक पहुंचने के लिए औसत समय को कम करने के लिए किया जाता है, क्योंकि ये सबसे फास्ट मेमोरी है केस मेमोरी, जो एक अस्थायी मेमोरी है। प्रथम रोबोट जिसे मानव का दर्जा दिया गया था, सोफिया प्रथम रोबोट है जिसको मानव का दर्जा दिया गया है। सऊदी अरब का नागरिक है, ये बनाया गया है 2017 में ये दर्जा मिला है। रश्मि दुनिया की पहली हिंदी भाषा और भारत की पहली यथार्थवादी लिप सिंकिंग ह्यूमेनॉइड रोबोट है, ये भारत की है। और बाकी बात करूं इंडिया का फर्स्ट जो ह्यूमेनॉइड रोबोट है वो मानव हो जाएगा और हिंदी भाषी है ये रश्मि है। नेक्स्ट वन देखिएगा, कौन सा सर्च इंजन नहीं है? तो ऑप्शन था एक आपके इंस्टाग्राम है, ये भी सोशल वेबसाइट हो जाएगी। तो आपको पता होना चाहिए प्रमुख रूप से कौन से सर्च इंजन है, तो गूगल है, याहू है, Bing, Baidu, AOL, ask dot com है, एक्साइट है, डक डक गो है, वाल्फ्रम अल्फा है, यांडेक्स है, ये सभी सर्च इंजन के उदाहरण हो जाएंगे। किसके द्वारा इंटरनेट से डाटा ट्रांसफर किया जा सकता है? तो आपका आंसर हो जाएगा ईमेल के द्वारा। किसके द्वारा इंटरनेट से डाटा ट्रांसफर किया जा सकता है? तो ईमेल के द्वारा। नेक्स्ट देखिएगा, गूगल का संस्थापक कौन है? लैरी पेज और सर्जी ब्रिन है गूगल के संस्थापक हैं। गूगल की स्थापना उन्नीस सौ अट्ठानवे में हुई थी, दोनों ही इंपॉर्टेंट है। उन्नीस सौ अंठानवे में स्थापना, लैरी पेज और सर्जी ब्रिन इनके फाउंडर हैं। Domain name of government website, तो गवर्नमेंट वेबसाइट का डोमेन नेम के पीछे क्या होगा? डॉट गॉव होगा, डॉट जी ओ वी हो जाएगा। बाकी ये बता चुका हूँ, डॉट इन इंडिया ऑर्गेनाइजेशन है तो dot O R G, network dot net, edu dot education ये डोमेन नेम है।
कौन सी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है? तो एस क्यू एल इसका ऑप्शन दे रखा था प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में, तो ये एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है। इसकी फुल फॉर्म है स्ट्रक्चर्ड क्वेरी लैंग्वेज। इसके अतिरिक्त COBOL, BASIC, Fortran, ALGOL, H T M L ये भी लैंग्वेज हो जाएगी। नेक्स्ट में देखिएगा, आपके पास एक पॉइंट अठहत्तर जी बी का एक पेन ड्राइव है और कंप्यूटर में डाटा ट्रांसफर करने की स्पीड है दो एम बी पर सेकेंड। तो पूरा डाटा ट्रांसफर करने में कितना समय लगेगा? तो आपके पास डाटा है कितना, एक पॉइंट अठहत्तर जी बी है, एक पॉइंट अठहत्तर जी बी है, लेकिन जो डाटा स्पीड आपको दे रखी है दो एम बी पर सेकेंड, यानी स्पीड एम बी में दे रखी है। तो सबसे पहले जी बी को आप एम बी में ट्रांसफर कर दीजिए। आप जीबी को एमबी में आप बदलने के लिए क्या करेंगे, एक जीबी में कितने एमबी होते हैं, एक हज़ार चौबीस एमबी होते हैं। तो यहाँ पर एक पॉइंट अठहत्तर जीबी में एमबी कितने हो जाएंगे, तो इसके लिए आप एक पॉइंट अठहत्तर को एक हज़ार चौबीस से मल्टीप्लाई करेंगे तो एक हज़ार आठ सौ बाईस पॉइंट बहत्तर एम बी होंगे। किसके अंतर्गत, एक पॉइंट अठहत्तर जी बी में। अब ये जो डाटा एम बी में आ गया, इस डाटा को आपको कंप्यूटर में ट्रांसफर करना है। अब स्पीड है दो एम बी पर सेकेंड, मतलब दो एम बी डाटा ट्रांसफर करने में आपको एक सेकेंड समय लग रहा है। एक एम बी ट्रांसफर करने में आधा सेकेंड का लगेगा। आपके पास डाटा है एक हज़ार आठ सौ बाईस एम बी है, तो इसको ट्रांसफर करने के लिए आप मल्टीप्लाई करेंगे एक हज़ार आठ सौ बाईस का, तो आंसर आ जाएगा नौ सौ ग्यारह सेकेंड है। ऑप्शन यदि मिनट में दे रखा है तो आप सिंपली इसको मिनट भी भाग साठ कीजिए, पंद्रह पॉइंट उन्नीस मिनट हो जाएगा। अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं, स्प्रेडशीट किसमें प्रयोग होता है? तो एम एस एक्सेल में स्प्रेडशीट है वो यूज होता है। टी सी पी I P का मतलब क्या है? टी सी पी I P यानी ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल, I P यानी इंटरनेट प्रोटोकॉल। अन्य सभी इंपॉर्टेंट जो प्रोटोकॉल है जिनकी फुल फॉर्म से बहुत से सवाल एनटीपीसी में पूछे गए थे, सारे देख लेते हैं प्रमुख प्रोटोकॉल की। जैसे एफटीपी यानी फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल है, एचटीटीपी यानी हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल है, और एचटीटीपीएस लगा दिया जाए आगे और पूछा जाता है इस एस का क्या मतलब है, तो इस एस का मतलब है सिक्योर। APIPA का मतलब है automatic private internet protocol addressing है। APR यानी एड्रेस रेजोल्यूशन प्रोटोकॉल है। DHCP यानी डायनेमिक होस्ट कॉन्फ़िगरेशन प्रोटोकॉल है। ICMP internet control message protocol है। IMAP यानी इंटरनेट मेल एसेस प्रोटोकॉल है। IP यानी इंटरनेट प्रोटोकॉल है। IP configuration यानी internet protocol configuration. IPP internet printing protocol है। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट सभी प्रोटोकॉल से जो फुल फॉर्म पूछी जाती है। IPSEC internet protocol security है। LDAP यानी light weight directory access protocol है। डबल एन टी पी यानी नेटवर्क न्यूज ट्रांसफर प्रोटोकॉल है। POP3 post office protocol three, PPP यानी पॉइंट टू पॉइंट प्रोटोकॉल है, और टी आ जाए PPTP यानी point to point tunnelling protocol हो जाएगा। और SMTP यानी सिंपल मेल ट्रांसफर प्रोटोकॉल है। SNMP simple network management protocol है। बात करूँ TCP यानी ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल जो आपको पूछा गया है। TFTP यानी trivial file transfer protocol, UDP यानी यूजर डाटाग्राम प्रोटोकॉल है। VoIP यानी वॉइस ओवर इंटरनेट प्रोटोकॉल, ये इंपॉर्टेंट है। वेब वायरलेस एप्लीकेशन प्रोटोकॉल हो जाएगा। अगला सवाल देखिएगा, कौन सा कंप्यूटर हार्डवेयर नहीं है? हार्डवेयर है जिसको आप छू सकते हो।
जैसे आपके कीबोर्ड हो गया, माउस हो गया, प्रिंटर हो गया, जो बाहर के पार्ट है वो हार्डवेयर है, आंतरिक है वो आपके इंटरनल है, ये हार्डवेयर नहीं है। आ, वैसे बात करूँ मेमोरी की तो मेमोरी भी एज ए हार्डवेयर हो सकता है, लेकिन यदि कंप्यूटर के अंदर इंसर्ट है सीपीयू वगैरह में तो वो आंतरिक पार्ट हो जाएगा। बाकी जो ऑप्शन के अकॉर्डिंग यहाँ पर मेमोरी आपको सही लग रहा है। अगला सवाल देखिएगा, कौन सा कंप्यूटर वायरस नहीं है? पाइथन है, एक लैंग्वेज है, वायरस नहीं है, हाई लेवल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है। कौन से कंप्यूटर की मेमोरी नहीं है? तो प्रिंटर मेमोरी नहीं होती, आप सभी को पता, फ्लैश ड्राइव, सीडी, रैम, ये सभी मेमोरी है। कौन सा वेबसाइट का पाथ होता है? वेबसाइट का जो पथ है, पाथ है जो स्लैश से अलग होता है, सेपरेट होता है, वो ही इसका पाथ हो जाएगा। जैसे कि ये वेबसाइट है W W W dot top trending G K dot in है। अब ये एक डायरेक्टरी अलग हो जाएगी, पाथ हो जाएगा, इसको ही यहाँ पर पूछा गया है जो किससे सेपरेट होता है, ये स्लैश से होता है। तार के बिना कनेक्शन वाला डिजिटल कनेक्शन है, तो इनमें से जो तार के बिना तार का ये सैटेलाइट हो सकता है। नेक्स्ट वन, CLI का फुल फॉर्म क्या है? तो कमांड लाइन इंटरफेस है CLI की फुल फॉर्म। हार्ड डिस्क किस प्रकार की मेमोरी है? तो हार्ड डिस्क है ये सेकेंडरी मेमोरी है। Hard disk RAM ROM primary है, हार्ड डिस्क है जो ऑक्सिलरी मेमोरी थी नॉन वॉलेटाइल, ऊपर आया था एक सवाल। सीडी फ्लॉपी डिस्क है, मैग्नेटिक टेप है, ये सभी सेकेंडरी मेमोरी है। रैम और रोम है ये प्राइमरी हो जाएगी। अगला सवाल देखिएगा, एक हज़ार चौबीस टीबी में कितने पीबी होते हैं? तो एक हज़ार चौबीस जो टेराबाइट है इसमें एक हज़ार सॉरी एक पेटाबाइट होता है, एक पीबी में एक हज़ार चौबीस टीबी होते हैं। कॉपी पेस्ट की शॉर्टकट कुंजी क्या है? कंट्रोल सी से कॉपी होती है, कंट्रोल we से पेस्ट होती है, कंट्रोल एक्स से क्या होता है? कट और साथ में कॉपी होती है। कोई भी आपको पैराग्राफ या वर्ड दे रखा है उसको यहाँ से हटाना भी है, साथ ही साथ कॉपी भी हो जाए ताकि उसको पेस्ट किया जा सके। तो ये कट करने के लिए आप कंट्रोल एक्स करेंगे और वो कॉपी भी हो जाएगा, हट भी जाएगा, डिलीट भी हो जाएगा। गूगल किस कंपनी से संबंधित है? तो गूगल की बात करें, इसकी पेरेंट कंपनी है ये अल्फाबेट आईएनसी हो जाएगी। ये गूगल की ही पेरेंट कंपनी है जिसकी स्थापना है वो 2 अक्टूबर 2015 को हुई थी। कौन सा ऑडियो फाइल एक्सटेंशन है? ऑडियो फाइल एक्सटेंशन में डॉट डब्ल्यू ए वी है, डॉट डब्ल्यू एम ए है, ये दोनों ही ऑडियो फाइल एक्सटेंशन है। और यदि डॉट डब्ल्यू एम वी आ जाए तो ये वीडियो फाइल का एक्सटेंशन हो जाएगा। ए है तो ऑडियो का है, dot wav dot W M A audio file का। सी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज किसने विकसित किए हैं? तो इसको जो डेवलप किया है सी जो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है बेल लैब्स के द्वारा। बेल लैब्स में जो यहाँ पर साइंटिस्ट हैं डेनिस रिची के द्वारा सी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज को डेवलप किया गया था। ये कब? उन्नीस सौ बहत्तर और उन्नीस सौ तिहत्तर के बीच में। कौन सा वीडियो फॉर्मेट नहीं है? इससे ऊपर ऑडियो आया था, इसमें पूछा वीडियो कौन सा नहीं है। जेपीईजी है, ये इमेज का फॉर्मेट है। जेपीईजी की फुल फॉर्म पूछा जाता है एग्जाम में, तो joint photographic expert group, joint photographic expert group जो एक इमेज फॉर्मेट है। वीडियो फॉर्मेट में dot M O V dot M P four है। और इमेज फाइल फॉर्मेट की बात करूँ तो dot T I F dot T I F F है, ये इमेज के फॉर्मेट है। पी एन जी हो गया, J P G, J P E G, GIF है। इसके अलावा पी एन जी जो पोर्टेबल नेटवर्क ग्राफिक्स है, रो हो गया, पी एच डी और ई पी एस।
ये सभी इमेज के फाइल एक्सटेंशन है। वीडियो फाइल एक्सटेंशन या फॉर्मेट की बात करो तो एम पी फोर है, एम फोर पी बी है, एम फोर वी है, V web M, W E B M है, M P G, M P two, M P E G B है, डॉट एम ओ वी है, F L V, S W F, W M O V, H T M L five, M K V, ये सभी वीडियो फाइल के फॉर्मेट है। काफ़ी इंपॉर्टेंट सवाल है, ज़रूर एक बार दोबारा इसको रिवाइज करना। वीडियो के, ऑडियो के, इमेज के, इनके जो एक्सटेंशन है, फाइल फॉर्मेट है, वो कौन से फॉर्म में रहते हैं। देखिए इसमें एक एम पी ई जी भी आया है, तो आपको एग्जाम में ये पूछ लें, जो भी मूवीज आती हैं इनके लिए जो फॉर्मेट रहता है वो एम पी ई जी रहता है। ज़्यादातर वीडियो का फॉर्मेट है वो M P E G format में रहता है। अगला सवाल देखिएगा, कंप्यूटर में स्थायी मेमोरी, नॉन वोलेटाइल मेमोरी कौन सी है? तो स्थायी मेमोरी यानी बात हो रही है यहाँ पर स्पेशली सेकेंडरी स्टोरेज की। तो पावर सोर्स बंद होने या फिर हटने पर भी डेटा सुरक्षित रहता है, वो स्थायी मेमोरी है, नॉन वोलेटाइल है, जिसमें हार्ड डिस्क है, रोम है, सॉलिड स्टेट ड्राइव आ जाती है। और वोलेटाइल जो अस्थायी है, रैम है, केस है, रजिस्टर, ये प्रमुख रूप से तीन अस्थायी मेमोरी है। कंप्यूटर भाषा में डीडीएल का फुल फॉर्म क्या है? तो डीडीएल का मतलब है डाटा डेफिनेशन लैंग्वेज। तो डीडीएल की फुल फॉर्म हो जाएगी डाटा डेफिनेशन लैंग्वेज। सीपीयू के प्रमुख तीन कंपोनेंट कौन से हैं? तो सीपीयू के तीन कंपोनेंट है, control unit, arithmetic and logic unit और मेमोरी जिसे स्टोरेज यूनिट कह सकते हो। तो तीन प्रमुख कंपोनेंट है वो सीपीयू के हैं, ये हैं सीयू यानी control unit, ALU arithmetic logic unit और मेमोरी या स्टोरेज यूनिट। नेक्स्ट देखिएगा, एचटीएमएल की डिस्कवर किसने किया है? तो एचटीएमएल का जो आविष्कारक है वो हो जाएंगे सर टिम बर्नर्स ली ने उन्नीस सौ इक्यानवे में इसका आविष्कार किया था। एचटीएमएल का हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज है और इसको इनिशियल रिलीज किया गया था उन्नीस सौ तिरानवे में। और बात करूं यहाँ पर देखिए, ये तो एचटीएमएल का पूछा गया था, आपको यदि एचटीटीपी का पूछ ले वो भी टिम बर्नर्स ली के द्वारा इसका इस आविष्कार किया गया है। एम एस डॉस है वो ऑपरेटिंग सिस्टम में कौन सा इंटरफेस का प्रयोग होता है? तो एम एस डी ओ एस है, देखिए M S D O S है, इसमें कमांड लाइन इंटरफेस का प्रयोग किया जाता है। तो डॉस सिस्टम है ये कमांड लाइन इंटरफेस यूज करता है, जो एक सिंगल यूजर ऑपरेटिंग सिस्टम है। विंडो में क्या होता है, जैसे कि एम एस डॉस में पूछा गया है इंटरफेस का प्रयोग, तो विंडो में होता है ग्राफिकल यूजर इंटरफेस का, जी यू आई का प्रयोग होता है विंडो में, जो माइक्रोसॉफ्ट विंडो है। और माइक्रोसॉफ्ट जो डॉस है इसमें कमांड लाइन इंटरफेस का होता है, जो एक सिंगल यूजर ऑपरेटिंग सिस्टम है। एक निब्बल में कितने बाइट होते हैं? तो बाइट की बात करें तो हाफ बाइट हो जाएगा और एक निबल में चार बिट्स होते हैं, एक बाइट में आठ बिट्स होते हैं। नेक्स्ट देखिएगा, यूजर्स तथा कंप्यूटर सिस्टम के बीच मध्यस्थ का कार्य कौन करता है? इससे ऊपर ऑपरेटिंग सिस्टम की परिभाषा में मैंने ये बताया था, तो ये ऑपरेटिंग सिस्टम कार्य करेगा। मोडेम किससे कनेक्ट होता है? मोडेम की बात करें तो मोडेम का प्रयोग है वो कंप्यूटर में टेलीफोन या केबल से डेटा भेजने के लिए किया जाता है, मोडेम का प्रयोग है। मोडेम शब्द है जो मॉड्यूलेटर, मोडेम की फुल फॉर्म क्या है? मॉड्यूलेटर और डैम यानी डी मॉड्यूलेटर है, और इसका प्रयोग होता है कंप्यूटर में। मोडेम का प्रयोग कंप्यूटर को टेलीफोन या केबल से डेटा भेजने के लिए, टेलीफोन या केबल से डेटा भेजने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है, मोडेम का, मॉड्यूलेटर डी मॉड्यूलेटर का।
कौन सा कंप्यूटर हार्डवेयर नहीं है? कंप्यूटर हार्डवेयर का पूछा है तो इनमें से आपके एम एस ऑफिस है जो एक सॉफ्टवेयर है, बाकी सीपीयू, मॉनिटर, कीबोर्ड ये सभी हार्डवेयर हैं। हार्ड डिस्क किस प्रकार की मेमोरी है? तो ये सेकेंडरी स्टोरेज हो जाएगी, नॉन वोलेटाइल मेमोरी है, रैम रोम ये प्राइमरी स्टोरेज है। स्थायी या फिर नॉन वोलेटाइल मेमोरी काम करती है, तो नॉन वोलेटाइल है जो स्थायी है, कंप्यूटर का पावर ऑफ हो जाए, विद्युत पावर है या धारा डिस्कनेक्ट हो जाए, उस केस में भी वो डाटा डिलीट नहीं करती है। स्थायी मेमोरी में जैसे ही पावर सोर्स बंद होगा डाटा ऑटोमेटिकली वो एरेज हो जाएगा। जैसे आपके स्थायी नॉन वोलेटाइल में रैम हो गई, सॉरी ये स्थायी मेमोरी रोम है, हार्ड डिस्क है, और बाकी आपको स्थायी का ही पूछा बता दिया है। अस्थायी में आपके रैम वगैरह रजिस्टर जो अपन ऊपर देखा केस मेमोरी। अगला सवाल देखिएगा, कौन सी वोलेटाइल मेमोरी अस्थायी मेमोरी है? तो अस्थायी में रैम है, केस है और रजिस्टर है। अगला सवाल, मेमोरी चिप किससे बने होते हैं? तो मेमोरी चिप है ये प्राइमरी सिलिकॉन से ही बने होते हैं, मुख्यतः मेमोरी चिप है सिलिकॉन से। कंप्यूटर को दिए जाने वाले निर्देशों के समूह को क्या कहते हैं? कंप्यूटर को दिए जाने वाले जो निर्देश हैं इनके समूह को, ग्रुप को कमांड बोला जाता है। तो निर्देशों के समूह को कमांड बोलेंगे। एएलयू की फुल फॉर्म क्या है? अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट इसकी फुल फॉर्म हो जाएगी। कंप्यूटर या जो ईमेल में स्पैम आता है, स्पैम मेल आती है, तो स्पैम का क्या मतलब होता है? तो स्पैमिंग जो वाणिज्यिक विज्ञापन के उद्देश्य के लिए बड़ी संख्या में प्राप्तकर्ताओं को एक अवांछित संदेश भेजने के लिए मैसेजिंग सिस्टम है। तो स्पैम का मतलब ये हो गया, कोई भी प्रमोटर है चाहता है बहुत से यूजर्स के पास उनका जो प्रमोशन मैसेज चला जाए तो बल्क में वो ईमेल भेज देते हैं, तो वो एज ए स्पैम काउंट की जाती है। तो ये स्पैमिंग है, स्पेशली वाणिज्यिक विज्ञापन है, एडवर्टीजमेंट में यूज की जाती है, जो एक साथ जो अवांछित जिसकी आपको कोई आवश्यकता नहीं है, इस प्रकार से मैसेज आपको मिलते रहते हैं। कंप्यूटर में सभी कार्यों को संपादित कौन सा पार्ट करता है? जो भी कंप्यूटर के कार्य हैं स्पेशली उन सभी को संपादित करने में मुख्य पार्ट है वो कंट्रोल यूनिट का रहता है। और सीपीयू के प्रमुख प्रकार में पार्ट में कंपोनेंट में कंट्रोल यूनिट है, एएलयू है और मेमोरी या स्टोरेज यूनिट है। आईपी एड्रेस को समझने में कौन सा सहायता करता है? ये सवाल एनटीपीसी में दो से पे रिपीट हुआ था। आईपी एड्रेस को समझने में कौन सहायता करता है? तो डोमेन नेम सिस्टम डीएनएस है, ये ट्रांसलेट करेगा डोमेन नेम को आईपी एड्रेस में। तो आपके डीएनएस का क्या कार्य होता है? देखिए एग्जाम में डीएनएस की फुल फॉर्म पूछ रहे हैं तो डोमेन नेम सिस्टम हो जाएगा। जैसे कि एक तो मानव के द्वारा पढ़ा जाने वाला डोमेन नेम है, जैसे ये वेबसाइट है, ये अपने आप एक डोमेन नेम है। इसको यदि मशीन कंप्यूटर कैसे रीड करेगा, तो ये डीएनएस क्या करेगा, जो मानव के द्वारा पढ़े जाने वाला डोमेन नेम को किस में बदल देगा, तो ये मशीन में पढ़ा जाने वाला जो आईपी एड्रेस है, जिसको मशीन पढ़ सकती है, कंप्यूटर पढ़ सकता है, आईपी एड्रेस में चेंज कर देगा। जैसे कि इसको इस प्रकार से एक आईपी एड्रेस में चेंज कर दिया, आईपी एड्रेस यानी इंटरनेट प्रोटोकॉल एड्रेस हो गया है। अब देखिए आईपी एड्रेस से संबंधित है, एग्जाम एक सवाल पूछा जाता है कि आईपी एड्रेस में जो भी डिजिट रहते हैं वो किससे अलग होते हैं, तो ये डॉटेड है, डॉटेड डेसिमल नोटेशन इसका किया जाता है इस प्रकार से। और ये आप देख रहे हो इस प्रकार से ये I P V four address है। इसमें एग्जाम में पूछ रहे हैं कि I P V four address में कितने बिट्स होते हैं, तो बिट्स की बात करें तो ये आप देख सकते हो ये पूरा वन बाइट है।
तो इस प्रकार ये कितने हो जाते हैं आपके, तो चार बाइट हो जाएंगे। अब देखिए वन बाइट में कितने, आठ बिट्स होते हैं, लेकिन आपके पास कितने बाइट हैं, चार बाइट है। तो चार बाइट में कितने बिट्स हो जाएंगे, आप कहेंगे चार गुणा आठ यानी ये बत्तीस बिट्स हो जाएंगे, या फिर ये चार बाइट है। तो आपको याद रखना है I P V four address जो एक I P address है, इसमें एक तो डॉट के रूप में ये नोटेशन किया जाता है, तीन डॉट हो जाएंगे I P V four में। और बिट्स की बात करें तो बत्तीस बिट्स होते हैं, या फिर बाइट की बात करें तो ये चार अलग अलग है तो चार बाइट हो जाएंगे। अगला सवाल देखिएगा, which of the following is not a operating system है, कौन सा सर्च इंजन है, कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम है, कौन सा वेब ब्राउजर है, कौन सा नहीं है, ये तीनों ही आपको पता होना चाहिए। ऑपरेटिंग सिस्टम कौन सा नहीं है तो आपको पता होना चाहिए कौन से हैं, माइक्रोसॉफ्ट विंडो ऑपरेटिंग सिस्टम है, एप्पल मैक ओएस है, लिनक्स है, एंड्रॉइड है, एप्पल का आईओएस है, यूनिक्स है, उबंटू है, एम एस डोस है, ये सभी ऑपरेटिंग सिस्टम के उदाहरण हैं। और इसमें ऑप्शन में आपको एक वेब ब्राउजर दे दे, जैसे कि फायरफॉक्स दे दिया, क्रोम दे दिया, तो ये ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है। एम एस ऑफिस पैकेज में कौन सा प्रोग्राम सम्मिलित नहीं होता है, तो एम एस ऑफिस का जो पैकेज है जैसे आउटलुक, एक्सेल, एक्सेल हो गया, वन नोट है, की नोट है, इसमें से कौन सा प्रोग्राम इस एम एस ऑफिस के पैकेज में नहीं होता है, तो माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस में ये की नोट नहीं होता है। बाकी कौन से प्रोग्राम होते हैं वो मैं बता देता हूँ एम एस ऑफिस में। ये सभी आप देख रहे हो माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस वन नोट है, ऑफिस आउटलुक है, Office PowerPoint, Excel, Word, Microsoft Publisher हो गया, माइक्रोसॉफ्ट एसेज है, ये सभी इसके अंतर्गत एम एस ऑफिस के अंतर्गत प्रोग्राम सम्मिलित होते हैं। कौन सा गूगल का प्रोडक्ट नहीं है, तो जीमेल है वो गूगल का है, ब्लॉगर भी गूगल का है, यूट्यूब भी गूगल का है, आईट्यून्स है ये गूगल का ना होकर किसका है, एप्पल का है, एप्पल के द्वारा डेवलप किया गया है आईट्यून प्रोग्राम। हेक्सा डेसिमल में कितने सिंबल होते हैं, हेक्सा यानी छह, डेसिमल यानी दस, यानी सोलह सिंबल हो जाएंगे। इन सिंबल में भी अलग अलग, जैसे कि सिंबल में जीरो से लेकर नौ तक तो ये वैल्यू रहेगी, जीरो से नौ तक है, और बस बाकी इसके अतिरिक्त हैं वो छह अल्फ़ाबेट है, ए से लेकर एफ तक हैं, जो कि रिप्रेजेंट करेंगे दस से लेकर पंद्रह तक। अगला सवाल देखिएगा, यहाँ पर पूछा गया है in computer which system convert the program then execute the program. Option थे असेंबलर, ऑपरेटिंग सिस्टम, इंटरप्रेटर है, कंपाइलर है, तो कौन सा यहाँ पर सिस्टम है वो सबसे पहले तो प्रोग्राम को कन्वर्ट करेंगे, उसके बाद इसको एग्जीक्यूट करेंगे। तो इन सभी ऑप्शन की बात करूं जैसे कि कंपाइलर की, तो कंपाइलर का क्या काम है, एक ट्रांसलेटर है जो सोर्स कोड, जो हाई लेवल लैंग्वेज है, इसको मशीनी लैंग्वेज में बदल देता है। हाई लेवल लैंग्वेज कौन सी, जैसे कि ये सभी हाई लेवल लैंग्वेज है, इसको अपन पढ़ सकते हैं, कंप्यूटर नहीं पढ़ सकता है। तो कंप्यूटर को पढ़ने के लिए मशीनी लैंग्वेज में बदलना पड़ेगा, तो कंपाइलर ये कार्य कर देता है। और इंटरप्रेटर है, ये एक ऐसा प्रोग्राम है जो हाई लेवल लैंग्वेज में लिखे प्रोग्राम को मशीनी लैंग्वेज में, सेम जो कंपाइलर कर रहा है वो इंटरप्रेटर भी कर रहा है, लेकिन अलग क्या है, तो ये हाई लेवल लैंग्वेज को मशीनी लैंग्वेज में बदलने का कार्य करता है, लेकिन इंटरप्रेटर क्या करता है, एक इंस्ट्रक्शन को बारी बारी से मशीनी लैंग्वेज में ट्रांसलेट करता है। जैसे कि ये पूरा एक सेंटेंस है, और इस सेंटेंस को एक साथ ही कंपाइलर है वो क्या करेगा, मशीनी लैंग्वेज में बदल देगा। लेकिन जो इंटरप्रेटर है वो एक एक इंस्ट्रक्शन को, जैसे कि ये वर्ड है, ये एक एक लेटर हो गया, इनको बारी बारी से मशीन लैंग्वेज में अलग अलग ट्रांसलेट करेगा। एक ऑप्शन आपके असेंबलर भी था, तो असेंबलर एक प्रोग्राम है जो असेंबली लैंग्वेज को मशीनी लैंग्वेज में ट्रांसलेट करता है। अगला सवाल देखिएगा, एचटीटीपी में पी का क्या मतलब है? तो इस पी का मतलब है protocol, hyper text transfer protocol. इसके आगे यदि एस हो जाए, एस का पूछ ले तो सिक्योर हो जाएगा। मेमोरी जो रैम है, तो इसके जैसा रीजनिंग से रिलेटेड पूछा गया था, जिस प्रकार मेमोरी है यही रैम से रिलेटेड इन दोनों का आपस में रिलेशन है, इसी प्रकार और कौन सा आपस में रिलेशन है, तो मेमोरी है वो मेमोरी का प्रकार एक रैम भी है, इसी प्रकार प्रिंटर का एक प्रकार लेजर जेट प्रिंट भी है। अगला सवाल देखिएगा, पूछा गया विच डिड हॉटमेल स्टार्ट है, व्हेन डिड हॉटमेल स्टार्ट है, तो हॉटमेल की शुरुआत हुई थी उन्नीस सौ छियानवे में, सबसे पहले इसको लॉन्च किया गया था उन्नीस सौ छियानवे में। तो ये वेबमेल सर्विस थी, फर्स्ट पब्लिक वेबमेल सर्विस थी, जिसे सबीर भाटिया और जैक स्मिथ ने उन्नीस सौ छियानवे में पहली मुफ्त वेब आधारित ईमेल सेवा हॉटमेल डॉट कॉम की स्थापना की थी। बत्तीस बिट सिस्टम कितनी रैम मेमोरी स्टोर कर सकता है? तो बत्तीस बिट का सिस्टम है, ये चार गीगाबाइट जो रैम मेमोरी है इसको स्टोर कर सकता है, तो चार जीबी हो जाएगा। अगला सवाल देखिएगा, कीबोर्ड मॉनिटर ये सभी क्या है? तो ये सभी हार्डवेयर है। क्या है? हार्डवेयर। ई पी आर ओ एम की फुल फॉर्म क्या है? ई पी रोम यानी erasable programmable read only memory. G U I की full form graphical user interface हो जाएगा। अगला सवाल देखिएगा, आईसी इंटीग्रेटेड सर्किट को और क्या कहा जाता है? तो इंटीग्रेटेड जो सर्किट है, इंटीग्रेटेड सर्किट है, also called micro electronic circuit है, तो इसे माइक्रोचिप चिप या फिर आईसी बोला जाता है। अगला सवाल, यूआरएल क्या है? इसका सही कथन आपको बताना था। तो यूआरएल के केस में एक तो इसकी फुल फॉर्म आपको पता होना चाहिए, यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर है। इसके अतिरिक्त यूआरएल वेब एड्रेस को कहा जाता है, वेबसाइट का जो एड्रेस रहता है, तो आपको यदि क्रोम ब्राउजर है तो टाइप द यूआरएल लिखा रहता है, तो यूआरएल यानी अपनी वेबसाइट है वो यहाँ पर एंटर कीजिए। यूआरएल का उपयोग इंटरनेट में वेबसाइट में किसी नेटवर्क रिसोर्स को ढूंढने के लिए किया जाता है, तो इसका उपयोग है। इंटरनेट में कोई भी वेबसाइट है और वेबसाइट में किसी नेटवर्क रिसोर्स को ढूंढना है, जैसे इंटरनेट पर स्थित रिसोर्स का अर्थ है इंटरनेट में जो भी फाइल है, इमेज है, वेबसाइट है, वेब पेज है, बहुत सारी चीज़ें इंटरनेट पर रहती हैं, ऑटोमेटिकली फाइल इमेज है, उन सभी को ढूंढने के लिए यूआरएल का प्रयोग किया जाता है। रोम से संबंधित गलत कथन कौन सा है? रोम एक प्राइमरी मेमोरी है और स्थायी मेमोरी है, ये दो कथन तो आपके लिए इंपॉर्टेंट है। रैम क्या है? तो रैम यहाँ से आपके ऑप्शन के अकॉर्डिंग इंटरनल मेमोरी हो जाएगी। तो ये जो इंटरनल डिवाइस है मेन, और जो रैम है वो प्राइमरी मेमोरी है, तो इंटरनल डिवाइस हो जाएगा जो कि सीपीयू के अंदर लोकेट होता है रैम, और एक्सटर्नल मेमोरी है ये सेकेंडरी मेमोरी रहती है। अगला सवाल देखिएगा, एफटीपी की फुल फॉर्म क्या है? तो फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल हो जाएगा एफटीपी।
कंप्यूटर में हाई लेवल लैंग्वेज में लिखे प्रोग्राम को मशीन लैंग्वेज में बदलने का कार्य कौन करता है? तो कंपाइलर भी है और इंटरप्रेटर भी है, दोनों ही मैंने बता दिया है। कंपाइलर है ये हाई लेवल लैंग्वेज को मशीन में बदल देगा, इंटरप्रेटर है ये एक साथ नहीं अलग अलग बारी बारी से इंस्ट्रक्शन को कन्वर्ट करेगा। कंप्यूटर में वायरस और अवांछनीय फाइल को हटाने के लिए कौन सा सॉफ्टवेयर कार्य करता है? तो ये फायरवॉल है, जो वायरस है, अवांछनीय स्पैम फाइल है, उसको हटाने के लिए कार्य करता है। आधुनिक कंप्यूटर के जनक कौन है? एलन ट्यूरिंग है, ये आधुनिक कंप्यूटर के जनक हैं। तो एलन ट्यूरिंग को आधुनिक कंप्यूटर का जनक कहा जाता है और चार्ल्स बेबेज है ये कंप्यूटर के जनक माने जाते हैं। तो अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। यहाँ पर पूछा गया भारत में इंटरनेट की शुरुआत कब हुई थी? तो इंडिया में इंटरनेट की शुरुआत है वो 1995 में हुई थी, उन्नीस सौ पंचानवे में। 15 अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे को विदेश संचार निगम लिमिटेड के द्वारा इंटरनेट सेवाएं शुरू की गई थी उन्नीस सौ पंचानवे में। और नवंबर उन्नीस सौ अंठानवे में सरकार ने निजी ऑपरेटर के द्वारा इंटरनेट सेवाएं प्रदान करने के लिए इस क्षेत्र को खोल दिया था। शुरुआत में ये गवर्नमेंट के पास में था, विदेश संचार निगम लिमिटेड के द्वारा इंटरनेट सेवाएं दी जा रही थी। उन्नीस सौ पंचानवे में शुरुआत हुई थी और उन्नीस सौ अंठानवे में निजी ऑपरेटर के लिए भी ये क्षेत्र खोल दिया गया था। M S Excel workbook is a collection of, तो एम एस एक्सेल में जो वर्कबुक रहती है वो किसका कलेक्शन है? तो वर्कशीट और चार्ट का कलेक्शन है। अगला सवाल देखिएगा, कंप्यूटर में मेनू क्या प्रदर्शित करता है? तो कंप्यूटर में मेनू है वो लिस्ट रहती है ऑप्शन और कमांड की, जो भी लिस्ट है वो मेनू में ही शो होगी। तो मेनू से आप जो भी लिस्ट रहती है ऑप्शन और कमांड की वो देख सकते हो। तो यहाँ पर कमांड हो जाएगा। आधुनिक प्रिंटर की स्पीड किस यूनिट में मापी जाती है? तो प्रिंटर की स्पीड है वो पेज पर मिनट में पीपीएम में मेजर किया जाता है। आधुनिक प्रिंटर की स्पीड है पीपीएम में। आउटपुट डिवाइस कौन सा नहीं है? तो इनमें से जो स्कैनर है वो इनपुट है। इनपुट में बता चुका हूं आपको, माउस, कीबोर्ड है, जॉयस्टिक है, टच स्क्रीन है, लाइट पेन है, बारकोड रीडर है, ओसीआर है, ओएमआर है, स्कैनर, डिजिटल कैमरा, ये इनपुट डिवाइस है। ओएमआर में एम का क्या मतलब है? ओएमआर यानी ऑप्टिकल मार्क रिकॉग्निशन, एम यानी मार्क हो जाएगा। जीपीएस से संबंधित सही कथन क्या है? जीपीएस की एक तो फुल फॉर्म आपको पता होना चाहिए, ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम है, जो वैश्विक स्थान निर्धारण प्रणाली है और ये सबसे पहले लॉन्च किया गया था 1978 में। ये एक संयुक्त राज्य अमेरिका सरकार के स्वामित्व और संयुक्त राज्य अमेरिका अंतरिक्ष बल के द्वारा संचालित उपग्रह आधारित रेडियो नेविगेशन प्रणाली है जो यूएस के द्वारा ऑपरेट की जा रही है। ऑपरेटर है यूएस स्पेस फोर्स है। और जो जीपीएस रिसीवर है वो अपनी स्थिति का आकलन पृथ्वी से ऊपर स्थित किए गए जीपीएस उपग्रहों के समूह द्वारा भेजे जाने वाले संकेत के आधार पर ये जीपीएस रिसीवर कार्य करेगा। और जिस प्रकार जो जीपीएस है इसी प्रकार चाइना का है वो बाइडू नेविगेशन सैटेलाइट सिस्टम है जो कि ग्लोबल सर्विस के रूप में 2018 में शुरुआत हुई थी। नास्कॉम की फुल फॉर्म क्या है? National association of software and service companies है, नास्कॉम की फुल फॉर्म है, जिसका मुख्यालय न्यू दिल्ली में स्थापना 1988 में हुई थी। अगला सवाल देखिएगा, कंप्यूटर में अनधिकृत।
जो अनऑथोराइज्ड व्यक्ति हैं या संगठन है उनके द्वारा डेटा के एसेस को रोकने के लिए किस प्रकार की सिक्योरिटी या डाटा प्रयोग किया जाता है, तो ये इंफॉर्मेशन या फिर डाटा सिक्योरिटी का यहाँ पर इस्तेमाल किया जाएगा। अगला सवाल देखिएगा, मॉनिटर का अन्य नाम क्या है? मॉनिटर को अन्य किस नाम से जाना जाता है? वीडियो, विजुअल डिस्प्ले यूनिट के नाम से मॉनिटर को अन्य नाम से जाना जाता है, वीडियो हो जाएगा। अगला सवाल, कंप्यूटर स्क्रीन पर ब्लिंक करती हुई एक तीर जो एरो है, जिस प्रकार ये आप देख सकते हो ये एरो है, तो उस बिंदु को दिखाने के लिए काम ली जाती है। जिस प्रकार इस वर्ड को आपको दिखाना है तो इस एरो का आप प्रयोग करेंगे, तो ये एरो क्या कहलाती है? तो इसे कर्सर बोला जाता है। ओके, अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। कंप्यूटर क्षमता की सबसे बड़ी यूनिट कौन सी है? इन ऑप्शन के अकॉर्डिंग तो जेटाबाइट है वो सबसे बड़ी हो जाएगी। और जैसे कि मैं सारी यूनिट आपको बता दूं, उनका प्रीफिक्स बताऊं तो सबसे छोटी यहाँ पर देखें तो आप किलोबाइट, किलो 10 की घात 3 हो जाएगी किलो। उसके बाद मेगा 10 की घात 6 रहती है, गीगा 10 की घात 9, टेरा 10 की घात 12, पेटा 10 की घात 15, एक्जा 10 की घात 18 और जो जेटाबाइट दे रखा था जेटा 10 की घात 21 होता है, जेटा से भी बड़ा होता है योटाबाइट जो 10 की घात 24 जो सबसे बड़ी। एम एस एक्सेल 2010 में टोटल कितने कॉलम है? M S Excel Microsoft Excel 2010 में जो कॉलम, जैसे कि ये आपकी सीट रहती है, इनमें ये आप देख रहे हो ये कॉलम है और ये है वो रो है, ये हॉरिजॉन्टल रो है, वर्टिकल कॉलम है। तो इस प्रकार टोटल 1 2 ये कितने कॉलम होते हैं? तो कॉलम की बात करें तो सोलह हज़ार तीन सौ चौरासी ये कॉलम है एम एस एक्सेल 2010 में। तो आप कहेंगे रो कितनी है, ये वाली ये रो कितनी है, तो ये रो है दस लाख अड़तालीस हज़ार पाँच सौ छिहत्तर। तो दोस्तों ये तो बात हो गई एम एस एक्सेल की। एम एस एक्सेल में कॉलम होते हैं सोलह हज़ार तीन सौ चौरासी, दस लाख अड़तालीस हज़ार पाँच सौ छिहत्तर रो होती है। लेकिन बात करूं एम एस वर्ड में जो टेबल रहती है इसमें कितने कॉलम और रो होते हैं, तो मिनिमम नंबर ऑफ रो और कॉलम एम एस वर्ड में डॉक्यूमेंट में एक रो एक कॉलम से ही टेबल बनेगी, कम से कम एक रो एक टेबल जरूरी है, तो मिनिमम इतने हो सकते हैं। एम एस वर्ड की बात कर रहा हूँ। अधिकतम कितने हो सकते हैं, तो ये वर्ड एम एस वर्ड की टेबल में जो मिनिमम अधिकतम तिरसठ कॉलम हो सकते हैं और अनलिमिटेड रो कितनी भी हो सकती हैं, रो कितनी भी हो सकती है और अधिकतम ये कॉलम है ये 63 हो सकते हैं एम एस वर्ड में। अगला सवाल देखिएगा, एम पी ई जी की फुल फॉर्म क्या है? मूविंग पिक्चर एक्सपर्ट ग्रुप है, जो मैंने आपको बताया जो भी मूवीज आती हैं, पिक्चर आती हैं, इनको जो थिएटर में डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है वो इसी फॉर्मेट में रहती है, M P E G moving picture expert group हो जाएगा। अन्य इंपॉर्टेंट फुल फॉर्म की बात करूं तो JPEG joint photographic expert group है, PDF पोर्टेबल डॉक्यूमेंट फॉर्मेट है, पीएनजी पोर्टेबल नेटवर्क ग्राफिक्स है। अगला सवाल देखिएगा, cup cake, donut, eclair, Foreo, ginger bread है, हनी कॉम्ब है, ये किसके वर्जन है? तो ये सभी हैं एंड्रॉयड के वर्जन है। अभी वर्तमान में जो नोगट चल रहा है, इससे पहले जो शुरुआत में आप देख रहे होंगे किटकैट के थे, लॉलीपॉप थे, मार्शमेलो थे, जेली बीन है, सैंडविच है, ये किसके वर्जन है? ये ऑप्शन में, क्वेश्चन में, और ये सभी एंड्रॉयड के वर्जन है।
अगला सवाल देखिएगा, स्पाइडर कंप्यूटर से संबंधित एक क्या है? तो स्पाइडर है इंटरनेट बोट है, क्या है? वेब क्रॉलर है, इंटरनेट बोट है, तो ये हो जाएगा स्पाइडर कंप्यूटर से संबंधित एक बोट है, एक इंटरनेट बोट हो जाएगा। अगला सवाल यहाँ पर, कंप्यूटर में एक से अधिक ओपन प्रोग्राम में स्विच करने के लिए शॉर्टकट कुंजी कौन सी है? कंप्यूटर में आपके स्क्रीन पर एक से अधिक प्रोग्राम या एप्लीकेशन ओपन की हुई है, आप यदि किसी एप्लीकेशन में जाना चाहते हो, दूसरे एप्लीकेशन में स्विच करना चाहते हो, तो अल्ट के साथ टैब आप क्लिक करेंगे, जितने भी एप्लीकेशन ओपन है आपको पता चल जाएगा और उसमें आप एक दूसरे में स्विच कर सकते हो। तो अल्ट प्लस टैब ये शॉर्टकट की हो जाती है। तो ये तो हो गई दोस्तों जो माइक्रोसॉफ्ट विंडो है, ऑपरेटिंग सिस्टम है, इसमें जितने भी प्रोग्राम ओपन है उसमें एक दूसरे में स्विच करने के लिए अल्ट प्लस टैब। ऐसा भी हो सकता है जैसे कि आपका एक ही प्रोग्राम ओपन है, क्रोम ब्राउजर हो गया, इसमें अलग अलग आपने टैब ओपन कर रखी है एक ही प्रोग्राम में, उन टैब में आप स्विच करना चाहते हो, switch between open tabs to in the active window, एक ही विंडो है, इसमें आप एक दूसरे में स्विच करना चाहते हो टैब में, तो कंट्रोल के साथ आप टैब करेंगे। और बात करूं यहाँ पर control plus shift plus tab की, तो आप राइट टू लेफ्ट वाली टैब में, राइट से लेफ्ट वाली टैब में मूव हो जाएंगे, कंट्रोल शिफ्ट प्लस टैब करेंगे। डायरेक्ट आपको राइट में जाना, लेफ्ट से राइट में आपको मूव होना है तो कंट्रोल प्लस टैब करेंगे, ये राइट में मूव हो जाएंगे, और शिफ्ट दबाएंगे आप, ये राइट टू लेफ्ट मूव हो जाएंगे। और अल्ट प्लस लेफ्ट एरो है, ये बैक स्पेस का कार्य करता है। अगला सवाल देखिएगा, फॉरट्रेन क्या है? फॉरट्रेन यानी फॉर्मूला ट्रांसलेशन है, जो हाई लेवल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है, जो संख्यात्मक अभिकलन और वैज्ञानिक कंप्यूटिंग में प्रयोग की जाती है। फॉरट्रेन है, फॉर्मूला दे रखा है तो जो भी संख्यात्मक आपकी गणनाएं रहेगी उसमें प्रयोग होगा। इसको डिजाइन किया गया था वो जॉन बैकस के द्वारा उन्नीस सौ सत्तावन में किया गया था। डेवलपर है John Backus and IBM. W W W के आविष्कारक कौन है? तो इनके आविष्कारक है टिम बर्नर्स ली और रॉबर्ट क्लाउ हो जाएंगे। वर्ल्ड वाइड वेब इसकी फुल फॉर्म। FTTP की फुल फॉर्म क्या है? तो FTTP का मतलब है फाइबर टू the premises हो जाएगा। क्या हो जाएगा? फाइबर टू the premises. अगला सवाल देखिएगा, कौन सी सुपर कंप्यूटर है वो परम की सीरीज़ की नहीं है? तो परम सीरीज़ के जो सुपर कंप्यूटर है इनमें से कौन सा यहाँ पर सही नहीं है? तो परम मित्रा नाम से कोई भी सुपर कंप्यूटर नहीं है। बाकी परम 8000 है, परम 8600 है, परम ब्रह्मा हो गया। तो ये सारे जो मैं परम की सीरीज़ बता देता हूँ आपको। परम 8000 जो पहला था, उसके बाद परम 8600, परम 9900 जैसे परम एसएस भी बोला जाता है, परम 9900 यूएस है, परम 9900 ए ए है, परम 10000 और परम पद्मा है। देखिए जो आपको दे रखा था जैसे परम ब्रह्मा है, परम मित्रा, तो मित्रा करके कुछ भी नहीं है यहाँ पर। परम कंप्यूटर की जो एक सुपर कंप्यूटर की सीरीज है, परम पद्मा है, परम युवा है, परम युवा सेकंड है, परम कंचनजंगा है, परम शावक हो गया, परम ईशान है, परम शिवाय, ब्रह्मा जो ऑप्शन दे रखा था, परम सिद्धि एआई। तो ये सभी परम कंप्यूटर के उदाहरण हो जाएंगे जो सुपर कंप्यूटर की सीरीज है। इनमें से मित्रा वाला नहीं है। और जो प्रथम सुपर कंप्यूटर भारत की बात करूं, फर्स्ट इंडियन सुपर कंप्यूटर, इसका नाम है परम 8000 जो उन्नीस सौ इक्यानवे में डेवलप किया गया था। अगला सवाल, भुवन क्या है? भुवन है ये पूछा है क्या है, तो भुवन एक नेशनल जियो पोर्टल है जिसको डेवलप किया है इसरो के द्वारा।
तो ये हो जाएगा आपके जियो पोर्टल, यानी इसरो के द्वारा विकसित एक सॉफ्टवेयर या वेब पोर्टल है जिससे भारत के भूभागों को थ्री डी चित्रों के रूप में देखा जा सकता है। इसे अगस्त यानी 12 अगस्त 2009 को रिलीज किया गया था। परम 10,000 सुपर कंप्यूटर के डेवलपर कौन है? तो ये जो डिजाइन किया गया है, असेंबल किया गया है परम 10,000, ये सी डी ए सी, देखिए सी डी ए सी के आपको फुल फॉर्म पूछ लें तो centre for development of advance computing हो जाएगा जो पुणे में है। तो सी डी ए सी के द्वारा इसको डिजाइन किया गया है। तो परम सी डैक के द्वारा विकसित भारत का स्वदेशी सुपर कंप्यूटर की एक श्रृंखला हो जाएगी। और बात करूँ यहाँ पर भारत का जो सबसे नया और फास्टेस्ट सुपर कंप्यूटर है वो है परम सी डी ए आई। अगला सवाल देखिएगा, एस एम पी एस की फुल फॉर्म क्या है? तो स्विच मोड पावर सप्लाई। क्या है? Switch mode power supply S M P S की फुल फॉर्म हो जाएगी। pdf की फुल फॉर्म क्या है? Portable document format. निम्न में से कौन सा पर्सनल कंप्यूटर नहीं है? इनमें से पर्सनल कंप्यूटर के केस में आपके ये मेन फ्रेम है, ये पर्सनल कंप्यूटर नहीं है। लैपटॉप, डेस्कटॉप, पाम टॉप ये पर्सनल कंप्यूटर के उदाहरण है। डी ए एस डी की फुल फॉर्म क्या है? तो डायरेक्ट एसेज स्टोरेज डिवाइस हो जाएगा डी ए एस डी का मतलब। विनजिप क्या है? आपको पूछा विनजिप क्या है, तो zip utility for file compression. तो विनजिप एक विंडोज प्रोग्राम है जो आपको फाइलों को संग्रहित और संपीड़ित करने की सुविधा देता है। जैसे कि कोई फाइल आपकी बड़ी है 100 एम बी की, आप उसको छोटा करना चाहते हो, उसको कंप्रेस करना चाहते हो, तो उस केस में ये विनजिप का यूज़ कर सकते हो। और ये हो जाएगा आपकी विनजिप यानी zip utility for file compression. COBOL किस प्रकार की भाषा है? तो कोबोल एक कमर्शियल भाषा है। कोबोल हो जाएगी आपकी कमर्शियल भाषा है। इसकी फुल फॉर्म है कॉमन बिजनेस ओरिएंटेड लैंग्वेज। कौन सा इनपुट डिवाइस है? ऑप्शन स्कैनर था। बाकी जो इनपुट डिवाइस है इसमें keyboard, mouse, joystick, trackball, light pen, touch screen, digital camera, scanner, barcode हो गया, ओसीआर हो जाएगा, ओएमआर हो जाएगा, एमआईसीआर है, ये सभी इनपुट डिवाइसेज हैं। कंप्यूटर में वीआर की फुल फॉर्म क्या है? वीआर का मतलब है वर्चुअल रियलिटी। क्या? Virtual reality. Facebook ने अपने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बेस्ड दो चैट रोबोट को 2017 में बंद कर दिया था। उन चैट रोबोट का नाम क्या है? तो उन चैट रोबोट जो कि फेसबुक के आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पर आधारित थे, नाम थे बॉब और एलिस। बंद क्यों किया? क्योंकि फेसबुक ने अपने दोनों रोबोट बॉब और एलिस को आपस में बातें करने के लिए कमांड दिया था, और लेकिन अचानक से बॉब और एलिस आपस में एक ऐसी भाषा का इस्तेमाल कर रहे थे जिसको कोई भी नहीं समझ पा रहा था, केवल वे दोनों ही समझ पा रहे थे। इसलिए कुछ अनहोनी न हो जाए तो उन्होंने बॉब और एलिस को बंद ही कर दिया। अगला सवाल देखिएगा, इनमें से कौन ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है? कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम इनमें से नहीं है? तो एम एस ऑफिस है, ये सॉफ्टवेयर है, ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है। माइक्रोसॉफ्ट विंडोज़ है, एप्पल मैक ओएस है, लिनक्स, एंड्रॉयड, एप्पल आईओएस है, यूनिक्स, उबंटू, मैकडोस है, ये सभी ऑपरेटिंग सिस्टम हो जाएंगे। Which is not a social networking platform. तो सोशल नेटवर्किंग प्लेटफॉर्म इनमें से कौन सा नहीं है? ट्विटर है, फेसबुक है, लिंक्डइन है, तो ये हैबिट्स है, ये सोशल नेटवर्किंग प्लेटफॉर्म नहीं है, तो डी करेक्ट है। एमबी का क्या मतलब होता है? एमबी यानी मेगाबाइट। क्या हो जाएगा? मेगाबाइट। केबी यानी किलोबाइट, जीबी यानी गीगाबाइट। देखिएगा अगला सवाल, प्रोसेसर की स्पीड किस में मेजर की जाती है? प्रोसेसर है ये मेगाहर्ट्ज और गीगाहर्ट्ज में, तो मेगाहर्ट्ज हो गया, गीगाहर्ट्ज हो गया, यहाँ से प्रोसेसर की स्पीड है इस यूनिट में मेजर की जाती है। कौन सा वेब ब्राउजर नहीं है?
तो वेब ब्राउजर के केस में ऑप्शन थे Safari, Opera, Mozilla Firefox, Microsoft Explorer है। तो ये माइक्रोसॉफ्ट एक्सप्लोरर है, ये कोई वेब ब्राउज़र नहीं है, लेकिन आपको दिमाग में आ रहा होगा कुछ ऐसा करके है, वो है इंटरनेट एक्सप्लोरर, ना कि माइक्रोसॉफ्ट एक्सप्लोरर है। तो ये ग्राफिकल वेब ब्राउज़र है जिसको माइक्रोसॉफ्ट ने डेवलप किया है, तो इसका नाम है इंटरनेट एक्सप्लोरर है। बाकी सफारी है, ये भी ग्राफिकल वेब ब्राउज़र है और डेवलपर है इसके सफारी के वो एप्पल है, ओपेरा, मोजिला फायरफॉक्स भी ब्राउज़र है। कंप्यूटर में हाई लेवल लैंग्वेज में लिखे प्रोग्राम को मशीन लैंग्वेज में बदलने का कार्य कौन करता है? तो ये मैं बता चुका हूँ आपको, कंपाइलर और इंटरप्रेटर दोनों के केस में जो हाई लेवल लैंग्वेज है, मतलब जो अपन पढ़ सकते हैं, ये सभी हाई लेवल लैंग्वेज है। कंप्यूटर इसको नहीं पढ़ सकता है। कंप्यूटर जो मशीनी लैंग्वेज रहती है बाइनरी में जीरो एक में, वही पढ़ सकता है। तो उसको कन्वर्ट करने के लिए कंपाइलर का प्रयोग किया जाता है, पूरे पैराग्राफ को एक साथ कन्वर्ट कर देता है, लेकिन एक एक कदम देखिए, इंटरप्रेटर एक ऐसा प्रोग्राम है, ये भी हाई लेवल लैंग्वेज को मशीन में कन्वर्ट करता है, लेकिन ये एक एक इंस्ट्रक्शन को बारी बारी से कन्वर्ट करेगा, ट्रांसलेट करेगा। असेंबलर क्या होता है? तो ये असेंबली लैंग्वेज को मशीनी लैंग्वेज में ट्रांसलेट करता है। आस्की की full form American Standard Code for Information Interchange. कौन सा एमएस ऑफिस का पार्ट नहीं है? तो एमएस ऑफिस में यहाँ पर एडोब रीडर है, ये पार्ट नहीं है। Excel, PowerPoint, MS Word वगैरह सारे पार्ट हैं। तो कौन से हैं ये सभी आप देख सकते हो, मैंने और बता चुका हूँ पार्ट फर्स्ट में भी ये। तो वन नोट हो गया, इसके अलावा आउटलुक है, PowerPoint, Excel, MS Word, Publisher है, एसेज है, ये सभी पार्ट। कंप्यूटर में ऑनलाइन कार्य करने के दौरान बैकग्राउंड में ऑटोमेटिक सिस्टम से डेटा छुपके से कॉपी करना और सेंड करना क्या कहलाता है? तो ऑनलाइन कार्य कर रहे हो और बैकग्राउंड में ऑटोमेटिकली आपका डाटा चोरी हो रहा है, किसी और के सिस्टम में जा रहा है, तो ये मेलवेयर है। मेलवेयर है वो कंप्यूटर को नुकसान पहुंचाने के उद्देश्य से तैयार किया जाने वाला एक प्रकार का सॉफ्टवेयर है। मेलवेयर आपके कंप्यूटर से संवेदनशील जानकारी चुरा लेता है। अब देखिए, ये तो मेलवेयर तो हो गया जो कि बैकग्राउंड में कार्य करता है, लेकिन मेलवेयर के भी बहुत सारे प्रकार होते हैं। जैसे वायरस एक मेलवेयर का प्रकार है, वर्म है, स्पाईवेयर है, एडवेयर है, ट्रोजन हॉर्स है, ये सभी मेलवेयर ही तो है। तो मेलवेयर में इन सभी प्रकार का अलग अलग क्या रहता है उद्देश्य? तो वायरस एक हानिकारक कंप्यूटर प्रोग्राम है जो स्वयं की कॉपी बनाकर किसी कंप्यूटर को यहाँ पर संक्रमित कर सकता है, तो स्वयं की कॉपी बनाएगा। वर्म भी एक कंप्यूटर प्रोग्राम है जो किसी नेटवर्क के माध्यम से दूसरे कंप्यूटर पर आसानी से कॉपी भेज देता है। स्पाईवेयर है, लोगों की जानकारी के बिना उनकी जानकारी कलेक्ट करने वाला मेलवेयर है। एडवेयर है, ऑटोमेटिकली वो आपके परमिशन के बिना एड यहाँ पर शो करेगा। ट्रोजन हॉर्स, देखिए ट्रोजन हॉर्स और वायरस में अंतर देखिएगा, ये भी एक ऐसा प्रोग्राम है जिसका उपयोग एक एप्लीकेशन जैसा दिखता है ये, लेकिन ये आपके कंप्यूटर को नुकसान पहुंचाता है। इंस्टॉल किए जाने के बाद आपकी जानकारी की ये चोरी कर लेता है। तो ये कुछ ट्रोजन हॉर्स हो गया, वायरस हो गया, जो भी मेलवेयर के प्रकार हैं, इनसे भी सवाल पूछे जाते हैं। सुपर कंप्यूटर प्रत्यूष का प्रमुख कार्य क्या है? प्रत्यूष जो एक सुपर कंप्यूटर, इसका प्रमुख कार्य है मौसम एवं जलवायु की भविष्यवाणी करना। ये भारत का प्रथम मल्टी पेटाफ्लॉप्स सुपर कंप्यूटर जो 450 करोड़ रुपए की लागत से स्थापित किया गया है, तो मल्टी पेटाफ्लॉप सुपर कंप्यूटर है ये, जो कि 2008 में ये लॉन्च किया गया था। अगला सवाल देखिएगा, जावा स्क्रिप्ट प्रोग्रामिंग लैंग्वेज का ऑफिशियल नाम क्या है? जावा स्क्रिप्ट जो एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है, इसका जो ऑफिशियल नाम है वो है ई सी एम ए स्क्रिप्ट है, जो 2020 में रखा गया है। ओरिजिनल नाम था इसका मोजा और बाद में जावा स्क्रिप्ट और सबसे इसके बाद जो ई सी एम ए स्क्रिप्ट है ये इसका ऑफिशियल नेम रखा गया है। जावा स्क्रिप्ट है वो सबसे पहले कब आई थी? 4 दिसंबर उन्नीस सौ पंचानवे को, और इसको डिजाइन किया है ब्रेंडन एच ने। ओरिजिनल नाम था मोजा, अभी official E C M A script है। अगला सवाल देखिएगा, पूछा गया है एफ क्यू डी एन की फुल फॉर्म क्या है? तो इसका मतलब है fully qualified domain name. Nibble में कितने बिट्स होते हैं आपको पूछा है 100 निबल में। ओके, यहाँ पर दे रखा होगा 100 निबल में कितने बिट्स होते हैं। देखिए एक निबल में मैंने बताया आपको 4 बिट्स होते हैं, बाइट नहीं बिट्स की बात कर रहा हूँ, तो 4 बिट्स होते हैं एक निबल में। तो 100 निबल में कितने हो जाएंगे? 100 गुणा 4 बराबर 400 बिट्स। एक निबल में 4 बिट्स है, या फिर एक निबल में आधा बाइट होता है। आधा बाइट क्यों? क्योंकि एक बाइट में 8 बिट होते हैं और 4 बिट्स का मतलब आप आठ बटा दो यानी यहाँ पर 4 बिट्स कहो या हाफ बाइट हो जाएगा। तो एक निबल में हाफ बाइट है, एक बाइट में 8 बिट्स होते हैं, बाकी एक क्रम में 2 बिट्स होते हैं। याद रखना आपको एक किलो बाइट में 1024 बाइट्स, एक एम बी में 1024 के बी और एक जी बी में 1024 एम बी होते हैं। बायोस का फुल फॉर्म क्या है? बायोस का मतलब basic input output system. In M S Word control plus A क्या कार्य करेगा? टोटल पूरा पैराग्राफ है उसको सेलेक्ट कर देगा, सेलेक्ट ऑल का कार्य करेगा। एम एस ऑफिस में एफ वन फंक्शन की का क्या कार्य है? तो एम एस ऑफिस में जो एफ वन टोटल बारह फंक्शन कीज होती है ना, उनमें से एफ वन का कार्य है डिस्प्ले हेल्प स्क्रीन है। तो ये यूनिवर्सल हेल्प रहता है, किसी भी प्रोग्राम के लिए आपको हेल्प चाहिए, क्या कार्य करता है, इसके लिए एफ वन की प्रेस कीजिएगा। एफ टू का क्या कार्य रहता है? रीनेम द सिलेक्टेड आइटम है, कोई भी आपने आइटम सेलेक्ट किया है वर्ड वगैरह को, उसको चेंज करना, फाइल वगैरह का नाम है, तो ये एफ टू की कार्य करेगी। एफ फाइव है ये रिफ्रेश का काम करती है विंडो में। एफ सेवन है ये स्पेलिंग चेक का। देखिए एफ सेवन से बहुत बार एग्जाम पूछा जाता है, जो प्रोग्राम है आपका एम एस वर्ड खोल रखा है, इनमें से वो एक प्रोग्राम में अलग अलग वर्ड जैसे कि स्पेलिंग उसमें गलत है तो उसको चेक करेगा और ग्रामर भी चेक करता है। एफ इलेवन भी इंपॉर्टेंट है, exit and enter full screen है, तो फुल स्क्रीन के केस में एफ इलेवन फंक्शन की। एफ ट्वेल्व है ये काम करेगा save as window, Microsoft Word में सेव एज का आपको विंडो ओपन करना है, किसी भी फाइल को सेव करना है आपके मन चाहे फोल्डर वगैरह में, तो एफ ट्वेल्व आप कीजिएगा और उसको सेव कर सकते हो। एशिया का पहला सुपर कंप्यूटर कौन सा है? तो ये हो जाएगा जो भारत का प्रथम सुपर कंप्यूटर परम आठ हजार है उन्नीस सौ इक्यानवे में। विश्व का सी डी सी छह हजार छह सौ है जिसको सैमुर क्रे ने डिजाइन किया था। अगला सवाल देखिएगा, भारत में सुपर कंप्यूटर का जनक किसे माना जाता है? तो विजय पांडुरंग भटकर को भारत में सुपर कंप्यूटर का फादर या जनक कहा जाता है, विजय पांडुरंग भटकर को। अगला सवाल देखिएगा, कौन सी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज नहीं है? तो इनमें से देखिए एक ऐसा दे रखा था सी ट्रिपल प्लस, तो इस प्रकार से कोई भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज नहीं है, सी है और सी प्लस प्लस जरूर है। स्विफ्ट भी है, जावा, पाइथन, ये सभी लैंग्वेज हैं। स्विफ्ट हो गई जिसके डेवलपर एप्पल हैं, और पाइथन की बात करें तो ये है इसको डिजाइन किया है गुइडो वैन रोसम ने। अगला सवाल देखिएगा, वायरस की फुल फॉर्म क्या है? तो vital information resource under siege हो जाएगा, ये वायरस की फुल फॉर्म है, vital information resource under siege. Laser की फुल फॉर्म क्या है? तो light amplification by simulated emission of radiation, ये लेजर की फुल फॉर्म है, light amplification by simulated emission of radiation. LED का पूछा जाता है तो लाइट एमिटिंग डायोड है, LCD liquid crystal display. What is peripheral device in computer में जो पेरिफेरल डिवाइस होते हैं वो कौन से हैं? तो इनपुट आउटपुट डिवाइस हैं, इन्हें ही पेरिफेरल डिवाइस बोला जाता है। तो कंप्यूटर से जुड़ा हुआ कोई हार्डवेयर है, उपकरण जैसे प्रिंटर हो गया, कीबोर्ड है, माउस है, स्कैनर है, ये सभी जो इनपुट आउटपुट डिवाइसेज रहते हैं कंप्यूटर से कनेक्ट रहते हैं, इससे ही पेरिफेरल डिवाइस बोला जाता है। अगला सवाल देखिएगा, डीपीआई का क्या मतलब होता है? कंप्यूटर में डीपीआई होता है डॉट्स पर इंच। निम्न में से कौन सा वेब ब्राउजर नहीं है? तो इनमें से आप देख सकते हो जो पांडा करके कोई वेब ब्राउजर नहीं है, सफारी, क्रोम, फायरफॉक्स ये वेब ब्राउजर है। निम्न में से कौन सा कंप्यूटर का आंतरिक भाग नहीं है? इनमें से कौन सा कंप्यूटर का आंतरिक ऑप्शन था फ्लैश ड्राइव है, वीडियो कार्ड है, रैम है, मदरबोर्ड है। तो इनमें से थोड़ा सा डाउटफुल सवाल है, वैसे रैम और मदरबोर्ड तो नहीं है आपके आंतरिक भाग ये है दोनों ही, लेकिन बात करूँ कौन सा नहीं है तो फ्लैश ड्राइव जो पेन ड्राइव होता है वो तो आपको पता है आंतरिक नहीं है, तो ये हो सकता है, बाकी वीडियो कार्ड भी सही है। अगला सवाल देखिएगा, ऑपरेटिंग सिस्टम क्या है? तो ये एक सिस्टम सॉफ्टवेयर हो जाएगा। ऑपरेटिंग सिस्टम का कार्य रहता है जो यूजर्स और कंप्यूटर सिस्टम के बीच मध्यस्थ का कार्य करता है, जो हमारे निर्देश को कंप्यूटर में प्रोसेस करेगा। अगला सवाल देखिएगा, पूछा गया यहाँ पर पीएसडी फाइल एक्सटेंशन किस में होता है? पीएसडी यानी फोटोशॉप डॉक्यूमेंट, तो पीएसडी फोटोशॉप में जो एप्लीकेशन है, फोटोशॉप सॉफ्टवेयर है, इसमें होता है। ये इमेज फाइल का फॉर्मेट है, डॉट ये पीएसडी करेंगे तो ये इमेज फाइल का फॉर्मेट हो जाएगा। स्पेशली एडोबी फोटोशॉप एप्लीकेशन में ये एक्सटेंशन काम आता है। कोबोल लैंग्वेज को कौन सी पीढ़ी के कंप्यूटर में प्रयोग किया गया था? ये सवाल दो से तीन सेट पर रिपीट हुआ था। कोबोल लैंग्वेज है ये कौन सी जनरेशन के कंप्यूटर में सबसे पहले यूज हुई है? तो सेकेंड जनरेशन। कोबोल और फॉरट्रेन है, ये दोनों ही लैंग्वेज द्वितीय पीढ़ी के कंप्यूटर में काम ली गई थी। Assembly language and high level programming language है, लाइक फोरट्रेन हो गया, कोबोल हो गया, ये सभी सेकेंड जनरेशन में यूज हुई थी। अगला सवाल देखिएगा, कौन सा एमएस ऑफिस में अलाइनमेंट से संबंधित नहीं है? कौन सा अलाइनमेंट नहीं होता है? देखिए लेफ्ट होता है, आप लेफ्ट अलाइन कर सकते हो, राइट अलाइन कर सकते हो और बीच में आप जस्टिफाई कर सकते हो, लेकिन वर्टिकल करके कुछ अलाइनमेंट नहीं होता है, वो हॉरिजॉन्टली ही रहता है, तो ये वर्टिकल का नहीं होता है। चार टाइप के पैराग्राफ अलाइनमेंट रहते हैं माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में, left align, centre align, right align और जस्टिफाइड, ये चार अलाइनमेंट हैं। अगला सवाल, one petabytes equal to how many? तो एक पेटाबाइट में कितने टेराबाइट होते हैं? एक पेटाबाइट में आपके हो जाएंगे एक हज़ार चौबीस टेराबाइट है और एक टेराबाइट की बात करूं तो एक हज़ार चौबीस गीगाबाइट उसमें हो जाएंगे। अगला सवाल, कौन सा डेस्कटॉप का ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है? तो एंड्रॉयड है, ये मोबाइल का ऑपरेटिंग सिस्टम है, न कि डेस्कटॉप का। निम्न में से कौन सा डाटाबेस मैनेजमेंट सॉफ्ट आधारित सॉफ्टवेयर नहीं है? तो डीबीएमएस डाटाबेस मैनेजमेंट जो सॉफ्टवेयर है या फिर डाटाबेस मैनेजमेंट पर आधारित कौन सा सॉफ्टवेयर नहीं है, जिसमें से आपका यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा।
M S Word option B correct है। तो M S Word is a graphical word processing program है, ये डाटाबेस मैनेजमेंट आधारित सॉफ्टवेयर नहीं है। तो कौन से हैं प्रमुख फेमस जो D B M S software है, इसमें माई एस क्यू एल है, बहुत ज़्यादा फेमस है, माइक्रोसॉफ्ट एस ए जो दे रखा था, ओरेकल हो गया, ये भी ऑप्शन दे रखा था, फॉक्स प्रो भी है, इसके अतिरिक्त डी बेस है और पोस्टग्रेज एस क्यू एल है, एस क्यू लाइट है, I B M D B two है, ये सभी D B M S software है। जंक फाइल को और क्या कहा जाता है? जंक फाइल है ये स्पैम फाइल, जो अवांछित फाइल रहती है, प्रमोशनल के केस में ये प्रयोग की जाती है। अगला सवाल, K B, G B, M B, T B storage क्षमता को बढ़ते क्रम में, तो सबसे छोटी यूनिट यहाँ पर किलोबाइट, उससे बड़ी मेगाबाइट, गीगाबाइट, टेराबाइट, पेटाबाइट, इस टाइप से। इनमें से कौन से कंप्यूटर की प्राथमिक मेमोरी है? प्राथमिक मेमोरी में आपके रैम और रोम है, सेकेंडरी में जो सीडी, फ्लॉपी, मैग्नेटिक टेप वगैरह है। कौन सा इनपुट डिवाइस है? माउस इनपुट है। इसके अतिरिक्त मैं बता चुका हूँ सारे इनपुट डिवाइसेज। कंप्यूटर में कॉपी किए गए डाटा को पेस्ट करने की शॉर्टकट कुंजी कौन सी है? जो डाटा कॉपी कर रहे हो यानी कंट्रोल प्लस आप सी से कॉपी करते हो, उसको आप पेस्ट करना चाहते हो तो कंट्रोल we कर देंगे। अगला सवाल, एक ई बी है वो किसके इक्वल होती है? एक जो एक्साबाइट है वो किसके इक्वल होती है? तो एक एक्साबाइट एक हज़ार चौबीस पेटाबाइट की इक्वल हो जाएगी। ये मैं सारी यूनिट आपको बता देता हूँ, जैसे कि एक बाइट में आठ बिट होते हैं, एक किलो बाइट में एक हज़ार चौबीस बाइट है, एक एम बी में एक हज़ार चौबीस किलो बाइट, एक जी बी में एक हज़ार चौबीस एम बी, एक टी बी में एक हज़ार चौबीस जी बी, एक पेटाबाइट में एक हज़ार चौबीस टेराबाइट है, और जो एक हज़ार ये हो गया आपके एक हज़ार एक पेटाबाइट में एक हज़ार चौबीस टेराबाइट है, एक हज़ार चौबीस एक्साबाइट में एक एक जेटाबाइट है, और एक हज़ार चौबीस जेटाबाइट में एक योटाबाइट है, एक हज़ार चौबीस योटाबाइट में एक ब्रोंटोबाइट है। आपको जो पूछा गया था एक हज़ार चौबीस एक्साबाइट था ना, एक हज़ार एक एक्साबाइट में कितने क्या होते हैं, तो एक एक्साबाइट में एक हज़ार चौबीस पेटाबाइट हो जाएंगे। अगला सवाल देखिएगा, What is an acceptable S R level for a cell phone? Cell phone आपका जो रहता है सरकार के द्वारा कितना सार है वो सार वाट्स पर किलोग्राम की मोबाइल अलाउ है, वैध है। तो एक पॉइंट छः वाट्स पर किलोग्राम जो सार वैल्यू रहती है, सार यानी स्पेसिफिक एब्सॉर्प्शन रेट है, ये वैल्यू के मोबाइल ही लीगल रहते हैं, एक पॉइंट छः वाट्स पर किलोग्राम। तीन पॉइंट पाँच इंच फ्लॉपी डिस्क की स्टोरेज क्षमता कितनी होती है? तो साढ़े तीन इंच जो फ्लॉपी डिस्क है तीन पॉइंट पाँच इंच की, इसकी जो स्टोरेज क्षमता रहती है वो एक पॉइंट चौवालीस एम बी रहती है। कितनी फ्लॉपी डिस्क की स्टोरेज क्षमता काफ़ी कम रहती है, इसमें अलग अलग इंचेज की रहती है, तो एक तीन पॉइंट पाँच इंच की जो फ्लॉपी डिस्क है उसकी स्टोरेज रहती है एक पॉइंट चौवालीस मेगाबाइट रहती है। और बात करूँ यहाँ फ्लॉपी डिस्क है, जैसे कि ये तीन पॉइंट पाँच इंच की, तो लार्जेस्ट कितनी रहती है? तो लार्जेस्ट जो साइज रहती है फ्लॉपी डिस्क की वो आठ इंचेज की रहती है। अगला सवाल, short form of programmable read only memory यानी पी रोम का आपको पूछा था। नेक्स्ट में कंप्यूटर में डीवीआई का क्या मतलब होता है? डीवीआई यानी डिजिटल विजुअल इंटरफेस है, तो ये डिजिटल वीडियो इंटरफेस भी आप इसको कह सकते हो। तो इसका यूज़ कहाँ पर होता है? जो कनेक्ट करता है वीडियो सोर्स को, जैसे कि As a video display control है, जो वीडियो डिस्प्ले है उसका कंट्रोलर रहता है। इन सभी को जैसे कि कंप्यूटर मॉनिटर हो गया, ये सभी डीवीआई डिजिटल वीडियो इंटरफेस है। निम्न में से कौन सा सुपर कंप्यूटर नहीं है? इनमें से सुपर कंप्यूटर है जैसे परम, क्रे थ्री, एका, पीडे, तो ये पीडे वाला कोई सुपर कंप्यूटर नहीं है। बाकी इंडिया का प्रथम है वो परम आठ हज़ार है। अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। पूछा गया संचार प्रौद्योगिकी में एसपीएफ की फुल फॉर्म क्या है? तो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, संचार प्रौद्योगिकी में एसपीएफ का मतलब है स्टेट पोर्टल फ्रेमवर्क। तो ये हो जाएगा स्टेट पोर्टल फ्रेमवर्क है जो कि कम्युनिकेशन संचार प्रौद्योगिकी की एसपीएफ की फुल फॉर्म है। अगला सवाल, सीडीएमए की फुल फॉर्म क्या है? सीडीएमए यानी कोड डिवीजन मल्टीपल एसेस हो जाएगा। जीपीआरएस की फुल फॉर्म, जीपीआरएस यानी जनरल पैकेट रेडियो सर्विस है। इसी प्रकार बात करूं जीएसएम की तो global system for mobile communication है। एलटीईजी मोबाइल में फोर जी नेटवर्क एलटीई तो लॉन्ग टर्म एवोल्यूशन है, LTE long term evolution. VoLTE का मतलब है voice over long term evolution. Next one देखिएगा, एसएमपीएस यानी स्विच मोड पावर सप्लाई है। कौन सी हाई लेवल लैंग्वेज नहीं है? तो मशीनी लैंग्वेज है वो आपकी हाई लेवल लैंग्वेज नहीं है। तो लो लेवल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है जैसे असेंबली लैंग्वेज है, मशीनी लैंग्वेज है, ये लो लेवल प्रोग्रामिंग भाषाएं हैं असेंबली और मशीनी। हाई लेवल जो लैंग्वेज है इसमें C plus plus, COBOL, Fortran, JavaScript, Java, Pascal, Perl, PHP, Python, Swift है, ये हाई लेवल हो जाएगी। वन टेराबाइट में कितने गीगाबाइट होते हैं? एक हज़ार चौबीस। फुल फॉर्म ऑफ वैन यानी wide area network. Next one, open source operating system कौन सा है? तो लिनक्स कर्नल है, ये ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम है। बाकी माइक्रोसॉफ्ट विंडोज है, ये close, closed source operating system हो जाएगा। लिनक्स कर्नल ओपन सोर्स है। कोबोल एंड फोर्ट्रेन लैंग्वेज को कौन सी पीढ़ी के कंप्यूटर में प्रयोग किया गया है? तो ऊपर बता चुका हूँ, ये सेकेंड जनरेशन, जनरेशन जो कंप्यूटर हैं इनमें प्रयोग की गई है। सेकेंड जनरेशन में कोबोल और फोर्ट्रेन है। अगला सवाल, क्वेर्टी कीबोर्ड में कुल कितनी कीज होती है? तो एक सौ चार कीज होती है क्वेर्टी कीबोर्ड में। डीएनएस यानी डोमेन नेम सिस्टम है। रैम किस प्रकार की स्टोरेज है? रैम और रोम प्राइमरी है। Paste special dialog box open करने के लिए शॉर्टकट की क्या होती है? तो यहाँ पर आपको पूछा है paste special dialog box open करने के लिए शॉर्टकट की है। पेस्ट के लिए कंट्रोल वी होती है, पेस्ट स्पेशल में कंट्रोल अल्ट वी। देखिए पेस्ट स्पेशल कैसे हो गया, जैसे आप कोई भी डेटा यहाँ से कॉपी करते हो और उसको पेस्ट करेंगे वो हूबहू उसी प्रकार से पेस्ट हो जाएगा। लेकिन आप चाहते हो कॉपी किया जो भी डाटा रहता है उसका फॉर्मेट चेंज कर ले, जैसे कि टेक्स्ट फॉर्मेट है इसको फॉर्मेट चेंज करके मेरे को एज ए इमेज फॉर्मेट में पेस्ट करना है, तो ये कंट्रोल अल्ट वी हो जाएगा जो पेस्ट स्पेशल डायलॉग बॉक्स रहता है। कौन सा कंप्यूटर नेटवर्क लघु क्षेत्र में स्थित घर, कार्यालय, स्कूल जैसे भवनों के छोटे समूह को कवर करता है? तो कौन सा कंप्यूटर नेटवर्क है जो कि लघु क्षेत्र में घर, कार्यालय, स्कूल वगैरह है इनको कवर करेगा, तो ये लोकल एरिया नेटवर्क हो जाएगा।
अगला सवाल देखिएगा, सीएडी सॉफ्टवेयर में किसका उपयोग किया जाता है? सीएडी सॉफ्टवेयर में पेंटोग्राफ का उपयोग किया जाता है। सीएडी का मतलब कंप्यूटर एडेड डिजाइन है, जो एक इलेक्ट्रॉनिक फाइल प्रिंट के लिए अवेलेबल कराता है आउटपुट के रूप में। पेंटोग्राफ का इसमें उपयोग किया जाता है। एच टी टी पी एस में एस का क्या मतलब है? इस एस का मतलब है सिक्योर है। इसकी फुल फॉर्म क्या है? Hyper text transfer protocol, S यानी सिक्योर। नेक्स्ट देखिएगा, प्रथम पीढ़ी का पहला कंप्यूटर कौन सा है? एनियक है। प्रथम पीढ़ी का फर्स्ट कंप्यूटर एनियक हो जाएगा। कंप्यूटर के सेकेंड जनरेशन में किसका प्रयोग किया जाता है? सेकेंड पीढ़ी में ट्रांजिस्टर का प्रयोग किया जाता है। सेकेंड पीढ़ी का काल क्या है? उन्नीस सौ उनसठ से लेकर उन्नीस सौ पैंसठ तक। आपको सभी पीढ़ी जो फोर्थ जनरेशन, थर्ड और सेकेंड जनरेशन, फर्स्ट, इन सभी का काल भी पता होना चाहिए। फर्स्ट जनरेशन की बात करें तो उन्नीस सौ छियालीस से लेकर उन्नीस सौ उनसठ तक है। इसमें प्रयोग किया जाता है वैक्यूम ट्यूब का। थर्ड जनरेशन उन्नीस सौ पैंसठ से लेकर उन्नीस सौ इकहत्तर तक है। इसमें आईसी यानी इंटीग्रेटेड सर्किट यूज किया जाता है। और चौथी पीढ़ी उन्नीस सौ इकहत्तर से उन्नीस सौ अस्सी तक है। ये माइक्रो प्रोसेसर इसमें प्रयोग किया जाता है। पांचवी पीढ़ी जो अभी वर्तमान में है उन्नीस सौ अस्सी से लेकर प्रेजेंट तक है, जिसमें एआई यानी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का प्रयोग किया जाता है। इनमें से कौन सी स्टोरेज डिवाइस नहीं है? यहाँ पर देख सकते हो फ्लिप फ्लॉप, रजिस्टर, एडर और लैचेज। कौन सी स्टोरेज स्टोरेज डिवाइस नहीं है इनमें से? तो यहाँ से आपके ऑप्शन के अकॉर्डिंग ये एडेर करेक्ट हो जाएगा। फ्लिप फ्लॉप, रजिस्टर, लैचेज ये स्टोरेज डिवाइस है। एडेर क्या है? तो ये एक सर्किट होता है जो कि एम्पलीट्यूड को सम करता है दो इनपुट सिग्नल का। कंप्यूटर स्टोरेज से संबंधित सही सुमेलित क्या है? कंप्यूटर स्टोरेज से संबंधित यहाँ पर कौन सा सही सुमेलित ऑप्शन है? तो एक जो जीबी में दो की पावर तीस बाइट है ये करेक्ट दे रखा है। जीबी है, एमबी है, इनको बाइट के फॉर्म में मैं बता देता हूँ। यहाँ पर एक बाइट में कितने आठ बिट्स होते हैं। अभी अपन देख रहे थे सभी की बाइट फॉर्म जीबी एमबी की, जैसे कि यहाँ पर दे रखा था आपके एक जीबी में दो की घात तीस बाइट होते हैं जो करेक्ट है। एक केबी में कितने बाइट्स होते हैं? तो एक केबी में एक हज़ार चौबीस बाइट्स होते हैं, जो घात के फॉर्म में आप लिखेंगे दो की घात दस बाइट्स हो जाएंगे एक केबी में। इसी प्रकार एक एमबी में तो दो की पावर दस आपके एक केबी में है, एमबी में फिर दो की पावर बीस है, जीबी में दो की पावर तीस है, टीबी में जीबी के बाद कौन सी यूनिट आती है? टीबी है, तो टीबी में दो की घात चालीस है। इसी प्रकार पीबी में पचास और ईबी में साठ हो जाएगी। तो ये बढ़ते क्रम में आपको दस दस के घात बढ़ाते जाना है। नेक्स्ट देखिएगा, किस नेटवर्क के द्वारा कोई संस्था अपनी सूचनाओं का अपने कर्मचारियों के बीच है वो सुरक्षित रूप से आदान प्रदान कर सकती है? कौन से नेटवर्क के जरिए कोई भी इंस्टीट्यूट है अपनी जो सूचनाएं हैं उनको कर्मचारियों के बीच में सुरक्षित रूप से आदान प्रदान कर सकती है? तो किसके द्वारा? इंट्रानेट के द्वारा। जो भी एक इंस्टीट्यूट में ये कंप्यूटर का एक निजी नेटवर्क होता है जो इंटरनेट प्रोटोकॉल तकनीक का उपयोग करता है, तो निजी नेटवर्क हो जाएगा जो किसी इंस्टीट्यूट में जितने भी कर्मचारी हैं उनके मध्य जो शेयरिंग की जाती है फाइल वगैरह के बिल्कुल सिक्योर रूप से वो इंटरनेट के द्वारा की जाती है। Which is the first internet newspaper in India? Bharat में जो पहला इंटरनेट न्यूज़पेपर है वो कब लॉन्च हुआ था? द हिंदू है, भारत का पहला ई अखबार है जो उन्नीस सौ छियानवे में लॉन्च हुआ था। कब हुआ था? उन्नीस सौ छियानवे में। इसका नाम है द हिंदू हो जाएगा।
ये तो इंडिया का हो गया द हिंदू, लेकिन ओवरऑल मैं ग्लोबली बात करूं वर्ल्ड वाइड तो first newspaper to go online आया था, जो पहला न्यूज़पेपर, उसका नाम है द कोलम्बस डिस्पाच है, जो कि 1980 में ये ऑनलाइन लॉन्च हुआ था। स्कूल में प्रेजेंटेशन के लिए किस सॉफ्टवेयर का उपयोग किया जाता है? तो वो पीपीटी फॉर्म में पावर पॉइंट का उपयोग किया जाता है प्रेजेंटेशन के लिए, और बाकी जो अटेंडेंस वगैरह में एमएस एक्सेल यूज़ किया जाता है जिसमें स्प्रेडशीट होती है। नेक्स्ट देखिएगा सवाल नंबर 210, इंटरनेट में किसका उपयोग किया जाता है? तो इनमें से इंटरनेट में पैकेट स्विचिंग का उपयोग किया जाता है। इंटरनेट यानी यहाँ पर आईपी की बात हो रही है, इंटरनेट में जो आईपी का प्रयोग किया जाता है जिसमें पैकेट रहता है वो स्विचिंग प्रोटोकॉल का रहता है, तो ये स्विचिंग पैकेट स्विचिंग हो जाएगा, ऑप्शन बी करेक्ट है। वर्ल्ड वाइड वेब का आविष्कार कब शुरू हुआ था? डब्ल्यू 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 का जो आविष्कार हुआ था वो उन्नीस सौ नवासी में हुआ था। इसके जो इन्वेंटर हैं वो टिम बर्नर्स ली और रॉबर्ट क्लेव है, ऊपर ये आ भी चुका है। कंप्यूटर में डिलीटेड फाइल अस्थायी रूप से कहाँ पर चली जाती है? जो फाइल डिलीट करते हैं वो अस्थायी रूप से, मतलब उसको आप दोबारा रिस्टोर कर सकते हो, रिसाइकल बिन में वो चली जाती है। कहाँ पर? रिसाइकल बिन में। दस निब्बल में कितने बिट होते हैं? दस निब्बल में कितने बिट होते हैं इसके लिए आपको पता होना चाहिए एक निब्बल में कितने बिट होते हैं। तो एक निब्बल में चार बिट्स होते हैं और हाफ बाइट होते हैं, जो ऊपर आ चुका था। एक निब्बल में कितने? हाफ बाइट, चार बिट्स। यहाँ पर दस निब्बल में दस गुणा चार करेंगे तो चालीस बिट्स हो जाएंगे। नेक्स्ट वन, माउस और क्या है स्कैनर वगैरह, ये इनपुट डिवाइस है। माउस के साथ अन्य कौन सा इनपुट डिवाइस है? तो स्कैनर हो गया, कीबोर्ड है, जॉयस्टिक, ट्रैक बॉल है, light pen, digital camera, scanner है, टच स्क्रीन है, O M R, O C R, ये सभी इनपुट डिवाइसेज हैं। पीएनजी एक्सटेंशन किस में प्रयोग किया जाता है? पीएनजी एक्सटेंशन है ये इमेज का है। अब पीएनजी का आपको फुल फॉर्म भी पता होना चाहिए, पोर्टेबल नेटवर्क ग्राफिक्स हो जाएगी। इसी प्रकार अन्य जो फुल फॉर्म है जैसे एसवीजी है वो स्केलेबल वेक्टर ग्राफिक्स है, गिफ ये ग्राफिक्स इंटरचेंज फॉर्मेट है, जेपीईजी ये सभी इमेज के फॉर्मेट आप देख पा रहे हो, जॉइंट फोटोग्राफिक एक्सपर्ट ग्रुप हो जाएगा। बाइट शब्द किसके द्वारा कॉइन किया गया था? बाइट शब्द है जो सबसे पहले कॉइन किया था उन्नीस सौ छप्पन में, इनका नाम है वर्नर बुचोल्ज ने, ये जून उन्नीस सौ छप्पन में गढ़ा था। कौन सा शब्द? बाइट शब्द। और जो बिट शब्द है ये किन के द्वारा प्रयोग किया गया था सबसे पहले? तो ये क्लाउड ई शैनन के द्वारा प्रयोग किया गया था। कंप्यूटर में लोगो किससे संबंधित है? जो भी लोगो रहता है, आइकन रहता है, वो किससे संबंधित है? तो computer programming language which can be used to control devices. तो लोगो एक ऐसा शैक्षिक प्रोग्रामिंग भाषा है जिसे उन्नीस सौ सड़सठ में वैली फेउर्जिंग सेमोर परपाट और सिंथिया सोलोमन के द्वारा डिजाइन किया गया था। तो ये एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है। कंप्यूटर के किस भाग से मोबाइल फ़ोन को कनेक्ट किया जाता है? तो मोडेम का प्रयोग होता है जिसमें टेलीफोन या केबल से डाटा भेजने के लिए प्रयोग किया जाता है स्पेशल रूप से। मोडेम यानी modulator and demodulator. Web page body is created using, web page की जो बॉडी है वो किसका प्रयोग करके डिजाइन की जाती है? वेब पेज बॉडी है ये एच टी एम एल यानी हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज का उपयोग किया जाता है।
Which company introduce the first mini computer, सबसे पहले कौन सी कंपनी के द्वारा इंट्रोड्यूस किया गया था? तो डीईसी कंपनी है जिसका फुल फॉर्म है डिजिटल इक्विपमेंट कॉर्पोरेशन है। इन्होंने सबसे पहले मिनी कंप्यूटर रिलीज किया था जिसका नाम था पीडीपी फर्स्ट। ये मिनी कंप्यूटर था, नवंबर 1960 में ये लॉन्च किया गया था डीईसी कंपनी के द्वारा, जो पहला मिनी कंप्यूटर है। मिनी कंप्यूटर के कुछ मैं एग्जाम्पल की बात करूँ तो ए एस एच चार सौ कंप्यूटर है, मोटोरोला अड़सठ जीरो चालीस हो गया, एम वी पंद्रह सौ, ये सभी मिनी कंप्यूटर के उदाहरण हैं। तो आप कहेंगे जो लैपटॉप है, मोबाइल है, टैबलेट, ये किसके उदाहरण है? तो ये माइक्रो कंप्यूटर के, किसके? जो टैबलेट, मोबाइल, लैपटॉप, डेस्कटॉप है, माइक्रो कंप्यूटर के उदाहरण है। फर्स्ट माइक्रो कंप्यूटर है, इसका नाम है मिक्रेल, ये रिलीज हुआ था उन्नीस सौ तिहत्तर में और एक किसके द्वारा रिलीज हुआ था? Are to ई के द्वारा इसे रिलीज किया गया था। तो ये माइक्रो कंप्यूटर है, आपको बहुत बार पूछ लिया जाता है कौन सा निम्न में से माइक्रो कंप्यूटर नहीं है, तो टैबलेट, मोबाइल, लैपटॉप, डेस्कटॉप वगैरह माइक्रो कंप्यूटर है। नेक्स्ट देखिएगा, वाइड एरिया नेटवर्क यानी वैन की परिभाषा आपको बतानी थी। वाइड एरिया नेटवर्क एक दूरसंचार नेटवर्क है जो कंप्यूटर नेटवर्किंग के प्राथमिक उद्देश्य के लिए एक बड़े भौगोलिक क्षेत्र में फैला हुआ, बहुत ज़्यादा विशाल यानी ये वाइड हो जाएगा। How many colours are in sixteen bit image, तो सिक्सटीन सोलह बिट इमेज में कितने कलर्स हो सकते हैं? तो दो की घात सोलह याद रखना है। जितने बिट की इमेज है आपको उसकी पावर कर देनी है दो में, तो आठ बिट में दो की पावर आठ करेंगे तो दो सौ छप्पन कलर। इसी प्रकार जो सोलह बिट में दो की पावर सोलह करेंगे तो ये पैंसठ हज़ार पाँच सौ छत्तीस कलर इसमें होते हैं सोलह बिट इमेज में। चौबीस बिट में ये इतने होते हैं जो आप दो की घात चौबीस करेंगे। नेक्स्ट वन, कौन सी सोशल नेटवर्किंग साइट नहीं है? तो इनमें से इजीली आप कह सकते हो ट्विटर है, फेसबुक है, व्हाट्सएप है, ये सोशल नेटवर्किंग साइट है, सोशल मीडिया नहीं हो जाएगा इसमें से। इंटरनेट पर एक कंप्यूटर से फाइल को दूसरे कंप्यूटर में स्थानांतरित करने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? तो जो प्रक्रिया रहती है कंप्यूटर में एक फाइल से दूसरे कंप्यूटर में वही फाइल आपको ट्रांसफर स्थानांतरित करनी है, तो उस प्रोसेस को क्या कहा जाएगा? तो ये फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल इसमें यूज होता है। The process of transforming file from a computer on the internet to your computer is called FTP हो जाएगा, ऑप्शन सी यहाँ पर करेक्ट है। अगले सवाल की ओर मूव करते हैं। वेबसाइट के मुख्य पृष्ठ क्या कहलाता है? जो मेन पेज रहता है वेबसाइट का उसे होम पेज बोला जाता है। क्या होम पेज हो जाएगा। एम एस वर्ड में पूरे पैराग्राफ फॉर्मेटिंग को रिमूव करने के लिए कौन सी शॉर्टकट कुंजी का उपयोग किया जाता है? जो भी आपने पैराग्राफ फॉर्मेटिंग की है, किसी को बोल्ड इटालिक किया है, तो उन सभी को रिमूव करना, अलग कलर चेंज किया है, सारी फॉर्मेटिंग को एम एस वर्ड में पूरे पैराग्राफ की फॉर्मेटिंग को रिमूव करने के लिए जो शॉर्टकट की यूज़ की जाती है, एक तो कंट्रोल प्लस क्यू यूज़ किया जाता है, साथ ही साथ इसके अल्टरनेट में कंट्रोल शिफ्ट और एन का भी उपयोग किया जाता है। पूरे जो फॉर्मेट है पैराग्राफ का उसको रिमूव करने के लिए कंट्रोल क्यू या कंट्रोल शिफ्ट एन का। What is default page margin in Microsoft Word में डिफॉल्ट पेज मार्जिन क्या होता है?
तो डिफ़ॉल्ट जो पेज मार्जिन यानी यहाँ पर नॉर्मल मार्जिन की बात हो रही है, इसका मतलब एक इंच गैप दिया जाएगा टेक्स्ट और एज के मध्य में वन इंच का गैप रहेगा। कंप्यूटर बूटिंग के लिए किसकी आवश्यकता होती है? कंप्यूटर को बूट करने के लिए, दोबारा स्टार्ट करने के लिए ऑपरेटिंग सिस्टम की आवश्यकता यहाँ पर रहती है। ऑप्शन बी करेक्ट है। इनमें से किसका फुल फॉर्म गलत है? यूआरएल, फैक्स और डीबीएमएस जो ऑप्शन दे रखे थे गलत दे रखा था, लेकिन मैं यहाँ पर करेक्ट आपको बता देता हूँ। यूआरएल यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर है, फैक्स यानी ये फैक्समाइल हो जाएगा, डीबीएमएस यानी डाटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम है। World first electronic digital computer, दुनिया का प्रथम इलेक्ट्रॉनिक डिजिटल कंप्यूटर कौन सा है? तो ये रिपीट हुआ सवाल बार बार, एनिएक हो जाएगा। अब एनिएक की आपको फुल फॉर्म भी पता होना चाहिए, electronic numerical integrator and computer इसकी फुल फॉर्म हो जाएगी, जो कि विश्व का पहला इलेक्ट्रॉनिक डिजिटल कंप्यूटर हो जाएगा। और first automatic electronic digital computer है वो कौन सा? एबीसी है। एबीसी की फुल फॉर्म आप देख सकते हो, एटनसॉफ बेरी कंप्यूटर। आईएससीआईआई का फुल फॉर्म क्या है? आपको पता होगा आस्की की फुल फॉर्म क्या है, American standard code for information interchange. लेकिन आईएससीआई की बात करूं तो ये Indian script code for information interchange इसकी फुल फॉर्म हो जाएगी। Track ball is what kind of computer device है? तो ट्रैक बॉल एक डिवाइस है जो इनपुट हो जाएगा, बहुत बार अपन ऊपर कवर कर चुके हैं। कंप्यूटर के उपयोगकर्ता का कैसे पता लगा सकते हैं? तो आईपी एड्रेस के माध्यम से कौन सा कंप्यूटर नेट में जो आईपी एड्रेस आप ब्राउज करते हैं तो वहाँ पर आपका आईपी एड्रेस जाता है, जिसके माध्यम से आप पता कर सकते हो कौन यूजर है, तो ये आईपी एड्रेस के माध्यम से पता चलता है। उबंटू फेडोरा ये किस ऑपरेटिंग सिस्टम के प्रोडक्ट है? तो उबंटू फेडोरा ये लिनक्स के है, लिनक्स डिस्ट्रीब्यूशन है, उन्हीं की ये प्रोडक्ट है। उबंटू हो गया, फेडोरा हो गया। डेफिनेशन ऑफ कंप्यूटर होस्ट की आपको परिभाषा पूछी है तो a host is a computer that is accessible over a network. It can be client हो सकता है, सर्वर हो सकता है, या फिर any other type of computer यहाँ पर होस्ट हो सकता है। आरडी रैम की फुल फॉर्म क्या है? तो RAM bus dynamic random access memory हो जाएगी। डीओएस का फुल फॉर्म है disk operating system. Next one देखिएगा, विजुअल डिस्प्ले यूनिट यानी video is also known as है, तो वीडियो को अन्य किस नाम से जाना जाता है? जो विजुअल डिस्प्ले यूनिट है यानी मॉनिटर का, ऊपर सवाल आया था मॉनिटर का अन्य नाम क्या है, तो ये विजुअल डिस्प्ले यूनिट हो जाएगा। What are the technologies used to access the internet? Internet connectivity के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? राउटर का। Computer shortcut control plus X है, वो कंप्यूटर में किसकी शॉर्टकट है? तो कट की शॉर्टकट हो जाएगी। कौन सा वेब ब्राउजर नहीं है? Google, Safari, Firefox, Opera Mini में गूगल एक वेब ब्राउजर न होकर सर्च इंजन है। बिना यांत्रिक भाग की दुनिया का पहला कंप्यूटर कौन सा है? तो एनियक है। ये बिना यांत्रिक, बिना कोई मैकेनिकल पार्ट के दुनिया का पहला कंप्यूटर है। सागा 220 क्या है? सागा 220 एक सुपर कंप्यूटर है। तो ये जो सुपर कंप्यूटर है सागा 220 है, ये किसके द्वारा बनाया गया है? तो इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा इसे बनाया गया है। 2 मई 2011 को इसरो के अध्यक्ष डॉक्टर राधाकृष्ण द्वारा इसे अनावरण किया गया था।
स्प्रेडशीट किसका हिस्सा है? तो एम एस एक्सेल में ये स्प्रेडशीट होती है जिसमें आप डाटा एंटर करते हो। एम एस डॉस क्या है? तो ये ऑपरेटिंग सिस्टम है, Microsoft disk operating system. Laser हो गया, डॉट मैट्रिक्स है, इंक जेट है, ये किस हार्डवेयर के प्रकार है? तो प्रिंटर अलग अलग टाइप के आता है, लेजर प्रिंटर आता है, डॉट मैट्रिक्स आता है, इंक जेट आता है, तो ये सभी प्रिंटर के प्रकार हो जाएंगी। अगला सवाल, एनिएक कंप्यूटर की फुल फॉर्म क्या? तो electronic numerical integrator and computer इसकी फुल फॉर्म हो जाएगी। मशीन का अनावरण है एनिएक का, ये 1946 को पेनसिल्वेनिया विश्वविद्यालय में किया गया था। रोम किस मटेरियल की बनी होती है? रोम है ये सिलिकॉन की बनी होती है, जो आईसी है, इंटीग्रेटेड सर्किट है, ये भी सिलिकॉन से। अगला सवाल, डब्ल्यू ओ आर एम की full form write once read many हो जाएगा। अंतिम सवाल, अंतिम नहीं और भी है दो तीन सवाल। कौन सा ओपन सोर्स ऑपरेटिंग, कौन सा ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर नहीं है? तो आपको पता होना चाहिए कौन से ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर है। तो मोजिला फायरफॉक्स है, जी I am P है, Linux, G N U, open office, My S Q L है, ये सभी ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर हो जाएंगी। नेक्स्ट वन, I S P की फुल फॉर्म क्या है? इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर ISP की फुल फॉर्म हो जाएगी। भारत का प्रथम सोशल मोबाइल वॉलेट जो उडियो है, ये किसने लॉन्च किया है? तो उडियो ये भारत का पहला सोशल मोबाइल वॉलेट है, ये ट्रांसरो कंपनी के द्वारा 2016 में लॉन्च किया गया था। ये अंतिम सवाल है, computer input hardware release related to typing. तो कंप्यूटर का कौन सा इनपुट हार्डवेयर है जो टाइपिंग से संबंधित है? तो इनपुट आपको पता है कीबोर्ड इनपुट डिवाइस है और इससे टाइपिंग भी की जाती है, तो कीबोर्ड इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। यहाँ पर एनटीपीसी 2020-21 में पूछे गए टोटल 250 कंप्यूटर के क्वेश्चंस कंप्लीट हो चुके हैं। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। pdf फाइल के लिए आपको इसका टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना है। टेलीग्राम चैनल की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, लिंक से ही ज्वाइन करना है, अदरवाइज फेक चैनल आपकी ज्वाइन हो सकता है। मिलते हैं ऐसे किसी नए टॉपिक के साथ। वंदे मातरम, जय हिंद दोस्तों।